हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिटफाट होंगे और अपने क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन की जबरदस्त तैयारी भी कर रहे होंगे। और ये आपको जैसा पता है कि बोर्ड एग्जामिनेशन में अब एप्लीकेशन बेस्ड पेपर आता है, तो पूरा डिटेल तरीके से कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना जरूरी हो जाता है, क्योंकि पेपर में घुमाव रहता है। और केवल यही नहीं कि जो फ्यूचरिस्टिक एग्जाम है आपके, चाहे वो नीट एग्जामिनेशन हो, जेई हो या सीयूईटी हो, यहां भी आपका कॉन्सेप्ट ही टेस्ट होता है। तो मैं आपसे अपील करूंगा या आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डिटेल्ड वीडियो देखिए जहां पर आपके कॉन्सेप्ट बन सकें। इसी तरह की सहायता या हेल्प करने की कड़ी में मैं आपके लिए डिटेल्ड वीडियो की सीरीज लेके आ रहा हूं और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव। चैप्टर नंबर फाइव का लास्ट पार्ट जो कि थर्ड पार्ट है, हम लोग आज डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर पैरामैग्नेटिक, Diamagnetic, Ferromagnetic की प्रॉपर्टीज हैं और इसकी थ्योरीज भी हैं कि आखिर Para, डाय और Ferromagnetic किस वजह से होता है, क्या है, किस वजह से होता है, कॉन्सेप्ट या थ्योरीज क्या है, इनकी प्रॉपर्टीज क्या है और उससे जुड़ा हुआ एक और इंपॉर्टेंट फिनोमिना Hysteresis, तो उसको भी देखेंगे। यानी ये वीडियो पावर पैक्ड होने वाला है, आपको सब कुछ इस वीडियो में मिलने वाला है। चलिए बात को स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट। तो ये रहा chapter number five, magnetism and matter, class twelfth boards के लिए डिटेल्ड वीडियो कॉन्सेप्ट बिल्ड के लिए। पूरा चैप्टर मैंने तीन पार्ट में लिया था, दो पार्ट कर चुका हूं। अगर इसके पहले के पार्ट और पहले के चैप्टर्स आप देखना चाहते हैं तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, क्लिक करके आप देख सकते हैं। और जब आप सीक्वेंस में देखते हैं ना तो आपको चीजें काफी सरल लगती हैं और आसान लगती हैं। तो मैं आपको यह भी रिकमेंडेशन दूंगा कि थोड़ा सा सीक्वेंस में इसको देखिए जिससे मजा ले पाए पूरा। तो आज पार्ट नंबर थ्री फाइनल पार्ट है, जिसमें magnetic properties of materials, para dia ferromagnetism, substance with examples, effect of temperature of magnetic properties, Curie's law, Curie's temperature, modified Curie's law, hysteresis, ये सारी चीज हम लोग फटाफट करेंगे। कई बच्चों का कहना होता है जो मैं यहाँ पढ़ा रहा हूं उसका पीडीएफ उनको मिल जाए तो बड़ा अच्छा रहता है। तो वो पीडीएफ के लिए आपको कुछ नहीं करना है, Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना है, वहां इसका पीडीएफ मैं ज्वाइन करता हूं, जो अपलोड करता हूं, जो आपको मिल जाएगा। लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, क्लिक करें, Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन करें। दूसरा, कुछ बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो Arvind Academy app का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहां पर शाम को क्लासेस होती हैं लाइव, जहां आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं कि सर ये डेरिवेशन में ऐसा क्यों हो रहा है, इस न्यूमेरिकल में वैसा क्यों नहीं हो रहा है, वगैरह वगैरह। तो इसको देखते हुए हम लोगों ने लॉन्च कर रखा है अपना द्रोणा बैच।
टॉप क्वालिटी कंटेंट है द्रोना बैच के अंदर, Drona batch physics, Drona batch mathematics. यहां पर द्रोना बैच में एग्जाम्पल के लिए फिजिक्स की बात करूं तो पूरी चीज तो हम पढ़ाते ही हैं विथ प्रॉपर डेरिवेशन, सभी डेरिवेशंस के साथ और न्यूमेरिकल्स के साथ। इसके अलावा जहां आप डाउट क्लियर भी कर सकते हैं, इसके अलावा डेडिकेटली हम लोग दो लेक्चर्स रख रहे हैं पर चैप्टर, एक एनसीईआरटी कॉर्नर के नाम पर जहां एनसीईआरटी के सिलेक्टेड क्वेश्चंस जो आपके सिलेबस में हैं, और दूसरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यानी पीवाईक्यूज कॉर्नर। तो ये भी साथ साथ हम लोग करा रहे हैं जिससे आपका चैप्टर पूरा कॉन्सेप्ट लेवल पे जबरदस्त तरीके से तैयार हो जाए। तो जो बच्चे द्रोना बैच में शामिल होना चाहते हैं, एनरोल होना चाहते हैं द्रोना बैच फिजिक्स या मैथमेटिक्स में, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए, स्टोर सेक्शन में जाकर द्रोना बैच में आप एनरोलमेंट कर सकते हैं। चलिए आज के टॉपिक पर आते हैं जिसलिए ये वीडियो बन रहा है। तो आज आते हैं सीधे हम लोग कि आखिर क्लासिफिकेशन ऑफ Magnetic material. देखिए यहां पर जो बात लिखी हो तो मैं बताता ही हूं। ये कहानी इंट्रोडक्शन के तौर पर क्या है कि जब किसी मैग्नेटाइजिंग फील्ड में, यानी बाहर की कोई एक्सटर्नल फील्ड है, उसमें कोई मटेरियल रखते हैं, मान लीजिए कोई एक्सटर्नल फील्ड है जिसे हम बी नॉट कह रहे हैं, यहां कोई मटेरियल रखते हैं आप, तो इस मटेरियल में क्या-क्या चीजें होती हैं, बदलाव, इसकी प्रॉपर्टीज, इसके बारे में हम लोग सीख रहे हैं और इसके बारे में इसमें चर्चा की जाएगी। तो यही बात देखिए फैराडे ने भी किया था। तो on the basis of their behaviour in external magnetic field, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ये मटेरियल जो हम रखेंगे, Faraday classified the various substances into three categories. वो तीन कैटेगरीज क्या हैं? Diamagnetic Substance, Paramagnetic substance और Ferromagnetic सबस्टेंस। तो आप समझ गए ये कहानी किधर की है। एक एक्सटर्नल फील्ड में आपने एक मटेरियल रखा है और उस मटेरियल की प्रॉपर्टीज को हम स्टडी करने जा रहे हैं। उसकी जैसे जैसी प्रॉपर्टी होगी वैसा वैसा तीनों क्लासिफिकेशन में वो आएगा। अब देख लेते हैं मोटे तौर पर ये जो डाई है, डाया मैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक, ये होता क्या है, फिर हम इसकी गहराई में गोते लगाएंगे। <laughs> तो क्लासिफिकेशन Magnetic material, बात करते हैं Diamagnetic Substance से। तो Diamagnetic Substance क्या होते हैं ये आपको एकदम स्ट्रांगली पता होना चाहिए। तो diamagnetic substance are those substance which develop feeble, feeble मतलब काफी कम, magnetization in the opposite direction of the magnetizing field. क्या बोल रहा है कि अगर आपने एक मैग्नेटाइजिंग फील्ड का मतलब एक्सटर्नल फील्ड आप लगा के बैठे हैं और यहां पर एक मैग्नेटिक मटेरियल आप रखते हैं, तो इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन है, मैग्नेटाइजेशन मैंने पिछले सेशन में लिया है, इसके अंदर जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी पैदा हो रही है वो उसका डायपोल मोमेंट किधर होगा या उसका मैग्नेटिक मोमेंट किधर होगा, तो इसकी विपरीत दिशा में, यानी कि इस दिशा में होना चाहिए इसका मैग्नेटिक मोमेंट, यानी साउथ से नॉर्थ होता है तो ऐसे बनना चाहिए। तो ऐसे मटेरियल्स जो होते हैं जो एक्सटर्नल फील्ड में रखे जाएं और जिसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन है वो opposite direction in the field बनता है, ऐसे मैग्नेट, ऐसे मटेरियल्स को हम Diamagnetic कहते हैं। और इस वजह से ये जो एक्सटर्नल फील्ड आ रही है, इसकी फील्ड लाइंस, ये इससे जाना पसंद नहीं करती, इसको अवॉइड कर देती हैं। जैसा इस डायग्राम में दिखाया गया है कि ये जो सब्सटेंस है Diamagnetic, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसको छोड़कर या दूर से जा रही हैं, क्योंकि ये देखिए ये जाने की कोशिश करेगा तो ये कहेगा, थप्पड़ लगा देगा उसको <laughs> क्योंकि उसकी अपोजिट डायरेक्शन में है मजाक के तौर पे। तो ये लाइन क्या करेंगी, कोशिश करेंगी ऐसे निकल जाएं, इसलिए ये लाइंस इससे दूर भागना पसंद करती हैं। और अगर ये स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए तो ये पदार्थ या मटेरियल वीक मैग्नेटिक फील्ड में जाने की कोशिश करता है। यही बात इसके अंदर लिखी है, such substances are feebly repelled by magnets. Magnet के सामने रखेंगे तो रिपल्शन आपको मिलेगा, and tend to move from stronger to weaker parts of a magnetic field. और अगर ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में रखी जाएंगी तो वहां से भागने की कोशिश करती हैं कि हम वीक मैग्नेटिक फील्ड में चले जाएं। ये Diamagnetic Substance की बात कर रहे हैं, एग्जांपल्स भी जानने जरूरी है, एग्जाम में लिखने पड़ते हैं। तो कौन कौन से एग्जांपल हैं, bismuth, copper, lead, zinc, tin और भी इसी तरह के हैं जो आपके सामने, वाटर। तो इस ये जो है बिस्मिथ, कॉपर, लेड, वाटर, ये सब क्या है, ये Diamagnetic Substance है। तो Diamagnetic एक अंदाजा हो जाता है कि मामला क्या है। अब इसकी थ्योरी, इसका पूरा डिटेल, प्रॉपर्टी सब पढ़ने वाले हैं हम लोग। आगे की बात करते हैं पैरामैग्नेटिक में क्या होता है। तो पैरामैग्नेटिक में जैसे आपने देखा था कि अगर एक्सटर्नल फील्ड में आप ल-, कोई मटेरियल रखे ऐसे, तो ये एक्सटर्नल फील्ड है बी नॉट, इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन है वो उसी डायरेक्शन में पैदा हो जाता है। तो अगर ये इस डायरेक्शन में पैदा हो रहा है तो मैग्नेटिक मोमेंट किधर होता है, साउथ से नॉर्थ। तो ये मैग्नेटाइजेशन ऐसे पैदा होता है। तो आप समझ गए होंगे। और ये जो मैग्नेटाइजेशन है यानी उस मटेरियल में मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ जाना, यही तो मैग्नेटाइजेशन है, उस जो मटेरियल रखा है आप। ये पैरामैग्नेटिक में ये जो गुण है वो थोड़ा कम होता है, फीबल मैग्नेटाइजेशन बोलते हैं, यानी काफी कम। और जब फेरो में आएंगे तो काफी हाहाकारी, काफी स्ट्रांग <laughs> बस इतना फर्क हो जाएगा फेरो में Para में। तो आप इस बात को पकड़ पाए जो यहां लिखी होगी, जो मैंने समझाई। अब ऐसे जो सब्सटेंस होते हैं उनको मैग्नेट अट्रैक्ट करता है। जब मैग्नेट इसके पास लाएंगे तो सब्सटेंस को खींच लेगा। और अगर ये वीक, अ, वीक मैग्नेटिक फील्ड में रखे जाएंगे तो ये कोशिश करते हैं कि स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में चले जाएं, क्योंकि ये पसंद करते हैं। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखिए आ रही हैं, तो इसमें से ज्यादा इसको अट्रैक्ट, यानी इसके अंदर से ज्यादा जाने की कोशिश करती हैं। Ferromagnetic में बहुत ज्यादा अंदर से जाने की कोशिश करती हैं, तो नीचे वाला केस Ferromagnetic है। इसके कुछ एग्जांपल्स मैग्नीज, एल्युमिनियम और भी कॉपर क्लोराइड एंड सोडियम, ये सब आपको दिख रहे हैं, ये इसके एग्जांपल्स हैं। अब Ferromagnetic में क्या होता है, जो Para में हो रहा है इसका बहुत बड़ा रूप <laughs> बड़ा स्ट्रांग रूप। तो आप यहां पर जब देखेंगे बाहर से इसके लिए बात कर रहे हैं, जब आपने एक मटेरियल रखा तो इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन पैदा होगा in the direction of magnetizing field, ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड है बाहर वाली, इसमें ये मैग्नेटाइजेशन काफी स्ट्रांग होता है, फिबल नहीं होता, फिबल मतलब काफी कम, तो ये कम नहीं होता, ज्यादा होता है, और मैग्नेट इसको काफी तेजी से अट्रैक्ट करते हैं। अगर ये वीक रीजन में है मैग्नेटिक फील्ड में, तो ये स्ट्रांग रीजन में काफी तेजी से जाना चाहता है, यानी जो भी Para में हो रहा है उसका काफी काफी स्ट्रांग वर्जन है ये। और यहां मैग्नेटिक फील्ड लाइन अगर आप देखें, जैसा आप देख पा रहे हैं, तो ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस मटेरियल से पास हो रही हैं इसकी अपेक्षा। तो ये कहानी फेरोमैग्नेटिज्म मटेरियल की बन जाती है। इसके एग्जांपल्स क्या है, आयरन, कोबाल्ट, निकल वगैरह वगैरह, आप एल्निको वगैरह, ये आप जान सकते हैं। अब ये तो हो गया एक इंट्रोडक्शन के तौर पर कि किसे Diamagnetic समझेंगे, किसे हम पैरामैग्नेटिक समझेंगे और किसे Ferromagnetic समझेंगे। अब आ जाती इनकी थ्योरीज, इंटरेस्टिंग थ्योरीज, कि किन किन बेसिस पर ऐसा डायमैग्नेटिज्म क्यों होता है, पैरामैग्नेटिज्म को एक्सप्लेनेशन क्या है, Ferromagnetism का एक्सप्लेनेशन क्या है। ये तीनों थ्योरीज आपस में अलग अलग हैं, तो तीनों थ्योरीज पे नजर डालनी जरूरी है। सबसे पहली बात हम लोग करेंगे डायमैग्नेटिज्म की। तो देखिए, डाय ओरिजिन ऑफ डायमैग्नेटिज्म या एक्सप्लेनेशन या थ्योरी कि डायमैग्नेटिज्म क्यों होता है। एक बात ध्यान रखिएगा, आपको मैं बता दूं कि ये जो Diamagnetic material होते हैं, इनके जब ये किसी फील्ड में नहीं होते, किसी एक्सटर्नल फील्ड में नहीं होते, तो इनका कोई परमानेंट डायपोल मोमेंट नहीं होता या मैग्नेटिक मोमेंट नहीं होता। इसका कारण क्या है, ये कैसे होता है, देखिए मैं एक स्लाइड और इंसर्ट कर लेता हूं जिससे थोड़ा सा बता सकूं। देखिए, जो भी अपने आप से पैदा होता है, जो इटसेल्फ magnetic moment, magnetic मोमेंट तब की हम बात कर रहे हैं जब नो एक्सटर्नल फील्ड हो। एक्सटर्नल फील्ड, कोई एक्सटर्नल फील्ड नहीं है, सपोज करिए मैग्नेटाइजिंग फील्ड की वैल्यू जीरो है, उस समय जो किसी में मैग्नेटिक मोमेंट अगर नहीं होगा तो वो किसमें नहीं होगा, Diamagnetic में। और किसमें होगा तो Para, ये यस है, Para और फेरो में, ये हम देखेंगे। अब ये सवाल ये कैसे पैदा होता है, इसमें भाई बिना बाहर का मैग्नेटिक फील्ड लगाए इसके अंदर परमानेंट मैग्नेट होता है, मतलब परमानेंट डायपोल मैग्नेटिक मोमेंट होता है। तो ये क्यों होता है, हम ये जानते हैं कि हर एटम में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। ये किस वजह से होता है, जो यस लिखा है इसका वजह क्या है कि electron revolving around the nucleus, ठीक। और दूसरा इसका एक वर्जन है स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि आप समझते हैं कि अगर न्यूक्लियस है, इस बात को समझेंगे बड़ा मजा आएगा। एक तो इलेक्ट्रॉन का चक्कर लगाना, तो जब इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है तो चार्ज फ्लो कर रहा है, करंट फ्लो हो रही है। जब भी करंट फ्लो होती है वो मैग्नेटिक फील्ड बना देती है या मैग्नेटिक मोमेंट आ जाता है उसमें, इस वजह से। और एक इलेक्ट्रॉन अपनी जगह भी घूमता है, जैसे धरती 360 दिन 65 दिन में चक्कर सूरज का लगा रही है और दिन रात के लिए अपनी जगह भी घूम रही है, कुछ ऐसा ही समझ लें। तो इन दोनों की वजह से मैग्नेटिक मोमेंट हो सकते हैं अगर बाहर का मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो भी। तो दैट इज द रीजन. अब समझते हैं, ये आप बात पकड़ पाए होंगे। अब हम बात करते हैं इसकी कहानी की, डायमैग्नेटिज्म की। तो डायमैग्नेटिज्म में मैं रेड कलर लेता हूं, जब इसके ऊपर लिखूंगा तो आप समझ पाएंगे। डायमैग्नेटिज्म में जब बाहर का मैग्नेटाइजिंग फील्ड, एक्सटर्नल फील्ड आप नहीं लगाते हैं तो उस समय इसमें कोई भी मैग्नेटिक मोमेंट नहीं मिलता। इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि Magnetic material जो आप पकड़े हुए हैं, जो Diamagnetic है, उसमें हमेशा एटम में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। तो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे तो एक का चक्कर अगर क्लॉकवाइज है तो दूसरे का चक्कर एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो ये दो फोटोग्राफ, फोटोग्राफ नंबर ये ए लिखी तो मैं भी ए लिख देता हूं, बी, इन दोनों केसेस में no external, no external magnetic field, यानी मैग्नेटाइजिंग फील्ड कितनी है, शून्य, इसके लिए और इसके लिए।
तो यहां पर देखिए इलेक्ट्रॉन जो चक्कर लगा रहा है वो इस दिशा में लगा रहा है। तो आप अगर थोड़ी गहराई से सोचें, अगर इलेक्ट्रॉन इस दिशा में चक्कर लगा रहा है तो करंट इसकी विपरीत दिशा में लेते हैं, पॉजिटिव मूवमेंट की दिशा में। अब अगर करंट ऐसे जा रही है तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट किधर आया, नीचे आया बेटा। देखिए मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का तरीका हमने सिखाया है, आपको आता भी है। जिस डायरेक्शन में करंट जाती है राइट हैंड को कर्ल कर देते हैं फिंगर्स को और अंगूठे का डायरेक्शन देखते हैं, तो मैग्नेटिक मोमेंट देखिए एम नीचे आ गया। यहां पर इलेक्ट्रॉन जो मूव कर रहा है उसकी दिशा ऐसे है, तो अलग इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो करंट उसकी अपोजिट डायरेक्शन में जाएगी, ऐसे इसका अपोजिट। तो यहां पर मैग्नेटिक मोमेंट निकालेंगे तो देखिए ऊपर आ जाएगा उसका डायरेक्शन। इधर देखिए एम नीचे था और यहां पर एम ऊपर है, तो दोनों का मैग्नेटिक मोमेंट एक दूसरे को नलीफाई कर देता है। दोनों का मैग्नेटिक मोमेंट है लेकिन इक्वल एंड अपोजिट है। इस वजह से जब कोई एक्सटर्नल फील्ड आप बाहर नहीं लगाते हैं उस समय Diamagnetic material कोई भी मैग्नेटिक मोमेंट शो नहीं करते। आप समझ में आई होगी आपको बात। और स्पिन की वाला भी कैंसलेशन हो जाता है, जो स्पिन की वजह से होता है, जो कि काफी कम हो सकता है, उसकी वजह से भी मैग्नेटिक मोमेंट नलीफाइड रहता है। अब सवाल खड़ा होता है कि हमने जब बाहर से एक्सटर्नल फील्ड लगा दिया फिर कैसा बिहेवियर होगा, तब इनके अंदर हम देखेंगे कि एक मैग्नेटिक मोमेंट क्रिएट होगा। कैसे क्रिएट होगा वो देख लेते हैं जल्दी से। तो यहां पर देखिए इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा था इस दिशा में, इलेक्ट्रॉन की गतिविधि इधर, तो मैं इसका उल्टा डायरेक्शन करंट का ले लेता हूं। जैसे ऊपर की फोटो है, पहले इसकी बात करता हूं फिर उसकी। अब आपने देखिए B is not zero, यही B आपने नीचे की तरफ लगा दिया सपोज करिए। अब ये जो I है, ये जो आई मैग्नेटिक मोमेंट देखिए नीचे था ना, अब क्या किया, अब आप यहां पे लॉरेंट्स फोर्स लगा सकते हैं। क्यों? एक मैग्नेटिक फील्ड में एक करंट फ्लो हो रही है तो वो एक्सपीरियंस करेगी लॉरेंट्स फोर्स। आपने पढ़ा है कि current carrying conductor in magnetic field will experience a Lorentz force. तो यहां पर उसी तरह का लूप बना रहा है इलेक्ट्रॉन, उस पर भी फोर्स लगेगा। फोर्स कैसे निकालते हैं, लेफ्ट हैंड लेते हैं, Fleming left hand rule, magnetic field नीचे हो गया, ये उंगली, और करंट की डायरेक्शन इधर। तो देखिए ये अंगूठा किधर है, आपकी तरफ। तो ये फोर्स जो एफ बी है ये आप बाहर की तरफ लगता है। अगर ये बाहर की तरफ लग रहा है तो यहां पर जो आ, मैं यहीं लिखने की कोशिश कर रहा हूं, इसके लिए जो अब नया वाला सेंट्रीपीटल फोर्स मिलेगा, पहले जब ये बी नहीं लग रहा था तो एक सेंट्रीपीटल फोर्स एफ सी था, अब एक बाहर की तरफ लग रहा है एफ बी फोर्स, ये एफ डैश सी कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा ना, क्योंकि ये अपोज कर रहा है, और ये वैल्यू बराबर होती है किसके, M V square by R के। तो अगर एफ डैश सी कम हुआ और एम और आर नहीं बदल रहा है, जो कि इलेक्ट्रॉन के केस में नहीं बदल रहा है इस समय, तो वेलोसिटी घट जाएगी। एफ सी डैश कम, क्योंकि पहले से कम, तो वेलोसिटी पहले से कम, तो ये वेलोसिटी यहां पर देखिए घट गई। अब ये वेलोसिटी हो गई v माइनस डेल्टा वी। समझ में आई बात? अब ये कांड हो गया, इसमें इसी का अपोजिट कांड हो जाएगा, क्योंकि देखिए इलेक्ट्रॉन इधर चक्कर लगा रहा है, तो करंट की डायरेक्शन ऐसे ले लो। मैग्नेटिक फील्ड आपको दिखाई पड़ रही है, this is magnetic field, B naught या बी जो भी बोल दो। अब यहां पर भी आप लॉरेंट्स फोर्स लगाइए तो ये बी हो गया नीचे, करंट उधर है, तो ये देखिए अंगूठा अंदर जा रहा है ना, तो इस पे फोर्स, ये एफ बी फोर्स अंदर की तरफ लगा, तो यहां क्या कहा कांड हुआ, यहां हुआ F C plus F B. नया वाला सेंट्रीपिटल फोर्स जो अभी है वो बढ़ गया। अगर बढ़ गया तो यही तो वैल्यू होती है M V square by R, तो वी हमारी इंक्रीज हो गई, तो वी देखिए कितना है, ये v प्लस डेल्टा वी हो गया। और जैसे ही यहां पे वेलोसिटी घटती है मैग्नेटिक मोमेंट घट जाएगा। आप जानते हैं कि करंट फ्लो, <clears throat> जो करंट कैरिंग लूप होते हैं उसका मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, एन आई ए। तो वेलोसिटी घटी तो फ्रीक्वेंसी घटी, एन घटा या एन छोड़ दीजिए, एन तो वहां आप नंबर ऑफ टर्न्स के लिए लेते हैं। तो यहां पर अगर आप आई की वैल्यू घट जाएगी, फ्रीक्वेंसी घट जाएगी ना, उसकी स्पीड कम होगी, तो एक सेकंड में कम चक्कर लगाएगा तो आई कम निकलेगा, आई घटते ही क्या होगा, एम कम। तो यहां पर जो वैल्यू बनी वो एम माइनस डेल्टा एम बनी, घट गई पहले से। और इस केस में क्योंकि वेलोसिटी बढ़ गई थी, ये देखिए वेलोसिटी बढ़ने से फ्रीक्वेंसी विल बी हायर, एक सेकंड में ज्यादा चक्कर लगाएगा तो मैग्नेटिक मोमेंट बढ़ जाएगा। यही मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो गया यहां, एम प्लस डेल्टा एम। ये नई सिचुएशन है जब आपने बाहर का मैग्नेटिक फील्ड लगा रखा, यानी बी नॉट शून्य के बराबर नहीं है। अब इन दोनों में मैग्नेटिक मोमेंट का डिफरेंस कितना है, तो आप घटा मारिए बड़े आसानी से। देखिए ये मैग्नेटिक मोमेंट है ऊपर की डायरेक्शन में, और इसमें से अपने इस मैग्नेटिक मोमेंट को घटा दिया, तो इसको घटाने के बाद कितना मिला आपको, टू डेल्टा एम मिला। तो दोनों के बीच में मैग्नेटिक मोमेंट का डिफरेंस है, और इस डायरेक्शन में क्योंकि ये m प्लस डेल्टा एम ज्यादा है, ज्यादा में से कम घटाया है, तो इस डायरेक्शन में आपको अब ये two into delta M magnetic moment मिलता है, यानी जिस दिशा में मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड लगाया था आपने एक्सटर्नल, उसकी विपरीत दिशा में मैग्नेटाइजेशन हो रहा है। आप देख रहे हैं, यही तो Diamagnetic था। बस ये थ्योरी आपको बन गई आपकी कि जब भी हम किसी मटेरियल को एक्सटर्नल फील्ड में रखेंगे, उस मटेरियल में उसकी विपरीत दिशा में मैग्नेटाइजेशन हो जाए, फिबल छोटा मैग्नेटाइजेशन जो कि यहां छोटा दिख रहा है, तो वो मटेरियल को हम Diamagnetic मटेरियल बोलेंगे। तो ये पूरी बात यहां से निकल के आ जाती है। कुछ की पॉइंट्स मैंने यहां पर लिख दिए हैं जिससे आप इनको ध्यान रखें। एक बात बड़ी महत्वपूर्ण है कि Diamagnetic Substance टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है, तो ये पकड़े रहिएगा, ये टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट, ये एमसीक्यू वगैरह में बहुत पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। वो मैंने ये देखिए मेंशन किया है, आपको दिखाता भी हूं जिसे बहुत बढ़िया तरीके से आप समझ पाए। ये देखिए मैंने अब बात आपको समझी कि टू डेल्टा एम डिफरेंस होगा और अपोजिट डायरेक्शन में होगा बी के। फिर वहां पर लिखा है sufficient magnetic moment is induced by two delta M जो इंड्यूस हो जाएगा, और this sample moves from stronger to weaker part, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट आया, भागना चाहेगा वहां से। तो ये diamagnetic substance is repelled by magnet. बढ़िया, ये नोट है, the behaviour of diamagnetic materials is independent of temperature. तो ये ये वेरी इंपॉर्टेंट कि इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर होता है। टेम्परेचर बढ़ाने घटाने से जो बिहेवियर है डायमैग्नेटिज्म का उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये बात आप पकड़ पाए होंगे। तो ये थ्योरी किसके लिए थी बेटा? ये थ्योरी थी डायमैग्नेटिज्म के लिए। अब हम अगली थ्योरी पढ़ेंगे पैरामैग्नेटिज्म के लिए, क्योंकि सबके लिए तीनों थ्योरीज या एक्सप्लेनेशंस अलग-अलग हैं। ठीक है, बढ़िया, सारी बात कवर करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। तो ये रहा ओरिजिन ऑफ पैरामैग्नेटिज्म। अब ये पैरामैग्नेटिज्म किसी मटेरियल्स में क्यों दिखता है? इसलिए दिखता है कि जो रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन रहते हैं एटम में, कुछ केसेस में वो पेयर्ड नहीं हो पाते। तो जब वो पेयर्ड नहीं हो पाएंगे तो मैग्नेटिक मोमेंट एक दूसरे को कैंसिल नहीं कर पाएगा। यहां तो परफेक्ट पेयरिंग थी, तो जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं लगाया था तो उसका मैग्नेटिक मोमेंट नहीं था। लेकिन यहां क्या हुआ, यहां पर मैग्नेटिक फील्ड नहीं लगाया तो भी उसका मैग्नेटिक मोमेंट है, परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट है। क्यों है? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं, कई इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग नहीं होती, कोई ऐसे घूमने वाला है, रह गया, उल्टा वाला नहीं मिला, तो मैग्नेटिक मोमेंट कैंसिल नहीं हो पाए। या जो स्पिन्स हैं उसकी, स्पिन का मतलब धरती का अपनी एक्सिस पे घूमना, दिन रात जैसे घूमती है, वो किसी वजह से कैंसिल नहीं हो पाया। इस वजह से इनका परमानेंट मैग्नेट, परमानेंट परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है, जो कम होता है लेकिन होता है। बात पकड़ में आ गई है। Diamagnetic में नहीं होता, एक्सटर्नल फील्ड नहीं लगाया। ये यहाँ पे मेंशन भी किया है मैंने, थोड़ा हिंदी में इसलिए लिख दिया कि दिमाग में अड़ जाए आपके। <laughs> थोड़ा अजीब लगता है ना, इंग्लिश की जगह हिंदी भी लिखा हुआ है तो दिमाग में अड़ेगा। खैर, तो यहां पर वही बात लिखी है, the atoms और molecules of paramagnetic materials possesses a permanent magnetic moment. क्यों? Either due to the presence of some unpaired electrons or due to the non-cancellation of the spins of two electrons because of some special reason. किसी वजह से ऐसा हो गया हो, स्पिन्स भी कैंसिल नहीं हुई, तो इनका भाई परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है। ये इनका परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट है। लेकिन होता क्या है कि इनके जो एटम्स हैं जिनके अंदर परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट है, जब नॉर्मल कंडीशन में कोई मटेरियल लेते हैं तो उसमें तो बहुत सारे एटम्स रहते हैं, तो किसी का जब मैग्नेटाइजिंग फील्ड नहीं है इस समय, तो उस समय बी नॉट जीरो, ठीक, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, उस समय रैंडमली, क्योंकि टेम्परेचर की वजह से रैंडम डायरेक्शन में इनका मैग्नेटिक मोमेंट होता है, कोई इधर है तो कोई उधर है तो कोई इधर है तो कोई ऊपर है, सब एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। तो जो मटेरियल पूरा है उसका मटेरियल का पूरे का कोई नेट मैग्नेटिक मोमेंट आपको नहीं दिखता, अकेले का है <laughs> लेकिन सब मिला लेंगे एक साथ तो कुछ नहीं है। एक रस्सी है, उसको दस लोग इधर खींच रहे हैं, दस लोग उसकी विपरीत दिशा में खींच रहे हैं, तो कहीं मूवमेंट आपको नहीं दिख रहा, दोनों फोर्स बराबर है तो, लेकिन बीस लोग लगे हुए हैं खींचातानी में। यही स्थिति यहां है कि लगे तो बहुत लोग हैं, लेकिन सब एक दूसरे का अगड़म बगड़म है, एक दूसरे के फोर्सेस को, एक दूसरे के मैग्नेटिक मोमेंट को कैंसिल कर दे रहे हैं। बड़ी सुंदर बात। अब आपने क्या किया, बी नॉट यहां पर लगा दिया, बी नॉट ऐसे लगा दिया, बी नॉट यहां जीरो नहीं है, तो क्या बी नॉट क्या चीज होती है, मैग्नेटाइजिंग फील्ड, मतलब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो कि जिसमें कोई पदार्थ मटेरियल रखा गया है और हम देखना चाह रहे हैं कि उस मटेरियल में क्या कांड हो रहा है। <laughs> अब यहां पर जब हम बी नॉट लगा देते हैं तो ये जो मैग्नेटिक मोमेंट्स अगड़म बगड़म थे, इनका अलाइनमेंट शुरू हो जाता है, इनमें से कई उस तरफ घूम जाते हैं। तो जब ये घूम जाएंगे कई सारे उधर, तो इसका नेट मैग्नेटिक मोमेंट मिल जाएगा किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाई गई है। बस हो गया पैरामैग्नेटिक।
और आप इसमें कमाल क्या देखेंगे कि अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड बहुत स्ट्रांग है या लो लो टेम्परेचर है, तो लो टेम्परेचर या बी नॉट बहुत ज्यादा लगा दिया तो जितने एटम्स हैं वो सब के सब अलाइंड हो जाएंगे, इधर ही कोई बचेगा ही नहीं। उसको बोलते हैं सैचुरेशन ऑफ मैग्नेटाइजेशन, यानी हर एटम तन चुका है उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड आपने लगाया था। अब उसके बाद आप कुछ भी मैग्नेटिक फील्ड लगा देंगे, मैग्नेटाइजेशन उससे ज्यादा बढ़ नहीं पाएगा, क्योंकि हर एटम पहले ही उस, उस, उस दिशा में आ चुका है, मैग्नेटिक मोमेंट उनका। ठीक है, ये बात भी मैंने यहां लिखी है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और आपकी समझ में आनी चाहिए। तो देखिए, ये बात आप समझ गए थे, at very high magnetic field और एट वेरी लो टेम्परेचर, बहुत ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड जो एक्सटर्नल है या बहुत कम टेम्परेचर पर आप जब किसी सब्सटेंस को रखेंगे, the magnetization approaches its maximum value when all the atomic dipole moments get aligned, सबके सब अलाइंड हो गए एटम्स। <laughs> बड़ा आसान। This is called the saturation of magnetization value, और इसको हम लोग, ये सबस्क्रिप्ट है एमएस लिखते हैं, सैचुरेशन ऑफ मैग्नेटाइजेशन, या ये जो वैल्यू है saturation of magnetization value MS है, यानी उस मटेरियल में मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटाइजेशन टर्म हम लोगों ने पीछे यूज किया है पिछले लेक्चर्स में, जिसको आप एम अपॉन वी लिखते हैं। ये मैग्नेटाइजेशन है, ये total magnetic moment of the material, ये टोटल वॉल्यूम है। ठीक, तो मैं दोबारा नहीं लिख रहा हूं, आप पीछे वाला लेक्चर देख लीजिएगा, मजा आ जाएगा आपको। <laughs> तो यहां पर सैचुरेशन ऑफ मैग्नेटाइजेशन हो गया, सबके सब अलाइंड, इससे ज्यादा नहीं बढ़ेंगे। एक खास बात और ध्यान रखिएगा कि Paramagnetic material टेम्परेचर पे डिपेंड करते हैं। आपने कहा ना लो टेम्परेचर हो तो सब मैग्नेटाइजेशन बहुत ज्यादा हो जाएगा या मैक्सिमम हो जाएगा, तो ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है, नोट में लिखा भी है मैंने, इसलिए कि आप कोई भी पॉइंट को मिस ना करें। Paramagnetic is dependent on the temperature. तो मेरे ख्याल से ये बात आप सीख पाए। अब इस टेम्परेचर की जब बात उठी है तो इस पे एक लॉ भी है, Curie's law, वो भी इंपॉर्टेंट है। आइए देख लेते हैं कि Curie's law हमें क्या बताता है। बहुत सरल सी बात करता है और आपको मजा आ जाएगा। अ, अगली स्लाइड देखिए, ये Curie's law है और ये Curie's law का मामला क्या है ये बताता हूं। ये क्या बोलता है? ये बोलता है कि जो सैचुरेशन वैल्यू है एमएस, अभी आपको बताया था ना, जहां पर सारे के सारे एटम्स अलाइंड हो जाते हैं सब, तो सैचुरेशन से काफी पहले आप देखेंगी कि जो क्यूरी लॉ रीजन है, यहां पर जो मैग्नेटाइजेशन है, या अभी हम लोग देखेंगे जो मैग्नेटाइजेशन है वो H बाई टी के प्रोपोर्शनल होता है। अब H बाई टी क्या है इसको भी समझ लेते हैं। ऑलरेडी H के बारे में ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड की इंटेंसिटी होती है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजिंग फील्ड, और T है एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो यहां पर कुछ भाषा प्रयोग करें अगर हम लोग, तो जो मैग्नेटाइजेशन होता है, मैग्नेटाइजेशन का मतलब वो जो मटेरियल हम रखे हैं उसके अंदर कितना मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हो रहा है। ये बातें हमने पिछले लेक्चर में की हैं, देखेंगे मजा आएगा आपको। ये देखिए प्रोपोर्शनल होता है किसके, बाहर से कितनी आपने मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी लगाई है। What is H? Intensity of magnetizing field, intensity of magnetizing field, मतलब बाहर का जो एक्सटर्नल फील्ड है, एक्सटर्नल, उसकी इंटेंसिटी क्या है, उसको H से दिखाते हैं। और ये मैग्नेटाइजेशन है, मैग्नेटाइजेशन, तो ये मैग्नेटाइजेशन प्रोपोर्शनल होता है H के। जितना मैग्नेटाइजिंग फील्ड ज्यादा, उतना उस मटेरियल के अंदर ज्यादा मैग्नेटाइजेशन हो रहा है, चुंबक वाले गुण ज्यादा आ रहे हैं। दूसरा, ये M इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। अगर आप टेम्परेचर ज्यादा कर देंगे तो due to high temperature kinetic energy of the atom बढ़ जाती है, तो उसके डाइपोल जो एटम के मैग्नेटिक मोमेंट हैं वो रैंडम डायरेक्शन में जाने लगते हैं, फिर अलाइंड नहीं रहते। अलाइंड है, अब ज्यादा आपने गर्मी उसको हीट कर दिया, टेम्परेचर प्रोवाइड किया, तो भगदड़ पड़ी, अभी कोई इधर हो गया, कोई उधर हो गया, कोई इधर, क्योंकि वो हिले डुलेंगे ज्यादा। तो ये ज्यादा टेम्परेचर तो मैग्नेटाइजेशन कम, क्योंकि मैग्नेटाइजेशन ज्यादा तब मिलेगा जब एक डायरेक्शन में आवे, अगड़म बगड़म हो गए तो मैग्नेटाइजेशन कम हो गया। इन्हीं दोनों बातों को अगर आप मिक्स कर देते हैं तो आप इन दोनों बातों से क्या जान सकते हैं, M is proportional to H by T। बहुत सुंदर बात समझ में आ रही है। यहीं पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हम इंट्रोड्यूस कर देंगे तो इसको लिख सकते, ये क्यूरीज कांस्टेंट बोलते हैं इसको, चाहो तो सी अलग से लिखो जिसे नजर पड़े आपकी, सी एच अपॉन टी। अब ये इस कहानी में एम बाई एच लिख लो इसको, और ये रहा C by T। M by H क्या चीज होती है, ससेप्टिबिलिटी, पीछे लेक्चर में समझाया है कि बाहर की मैग्नेटिक इंटेंसिटी क्या है और मटेरियल खुद कितना मैग्नेटाइज हो रहा है, इसके रेशियो को m अपॉन एच को susceptibility of the material medium बोलते हैं, कि जो मटेरियल रखे वो कितना ससेप्टेबल है, तो उसे हम बोलते हैं साई एम। ये क्या वैल्यू है, psi m, this is equal to C upon T. और ये एक तरह का छोटा सा डेरिवेशन है Curie's law को, लेकिन कितना क्लैरिटी देता है। थोड़ा समय लगाइए और आनंद का अनुभव कीजिए। अरे क्या मजेदार बातें हैं। खैर आप समझ पाए होंगे। अब इसी की यहां पर कॉपी पेस्ट कर दिया गया है। भाई ये तो, ये तो क्या बोलते हैं, फाइनल कंक्लूजन है, लेकिन मामलात क्या थे पीछे, <laughs> इमोशंस क्या थे, फीलिंग क्या थी, वो देख लीजिए। फाइनल कंक्लूजन तो बात की बात है। तो यहां पर यह बात समझ में आ गई कि लॉ स्टेट्स, Curie's law क्या स्टेट करता है, क्या बताता है। फार अवे फ्रॉम सेचुरेशन, ये सेचुरेशन वैल्यू थी जहां सारे एटम्स एक ही डायरेक्शन में थे, उससे काफी पहले द ससेप्टिबिलिटी, ये ये जो निकाले हैं, the susceptibility of a paramagnetic material is inversely proportional to the absolute temperature. C तो कांस्टेंट है, क्यूरीज कांस्टेंट बोलते लिखा है क्या, ये लिखा है C is Curie's constant. और टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ज्यादा टेम्परेचर करेंगे तो ससेप्टिबिलिटी घट जाएगी और कम टेम्परेचर करेंगे तो ससेप्टिबिलिटी बढ़ जाएगी। This is Curie's law. और भी इसके क्यूरी, क्यूरीज मॉडिफाइड लॉ अगड़म बगड़म और भी आएंगे, ये ध्यान रखिएगा। ये कहानी Paramagnetic material के लिए है। यहां पर मुझे और क्लैरिटी के लिए पैरामैग्नेटिक लिख देना था। तो ये कहानी किसकी है? Curie's law for paramagnetic material. वहां पर यह कहानी होगी जो मैंने आपको ये समझाई। तो इससे क्लियर भी हो जाता है कि भाई हमारा Paramagnetic material टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। चलिए अब बात, ये थ्योरी हो गई। अब फेरोमैग्नेटिज्म, आह क्या बात है, पैरामैग्नेटिज्म का बड़ा भाई। तो इस फेरोमैग्नेटिज्म के एक्सप्लेनेशन की थ्योरी कुछ अलग है, आइए देख लेते हैं। जब इतना बढ़िया पढ़ ही रहे हैं तो उसको भी निपटाते हैं, फिर प्रॉपर्टीज करेंगे, समझना आसान होगा। अब ये जो अपना ओरिजिन ऑफ फेरोमैग्नेटिज्म, यानी इसके पीछे की थ्योरी क्या है, हम कैसे इसको समझते हैं, तो साहब क्या है इसमें डोमेन थ्योरी पिक्चर में आती है। अब ये डोमेन कौन सी आपदा है, कौन सा खेला है, ये समझें। तो क्या होता है कि जब आप एक्सटर्नल फील्ड नहीं लगाते, कोई बाहर वाली फील्ड नहीं, तब भी इनके अंदर परमानेंट मैग्नेट होता है, परमानेंट मैग्नेटिक मोमेंट होता है, और वो ज्यादा होता है, Para में कम होता है बिना मैग्नेटाइजिंग फील्ड लगाए हुए। इसी तरह इसमें जो मैग्नेटिक मोमेंट है, permanent magnetic moment, magnetizing field नहीं लगाया, बाहर वाला नहीं लगाया, फिर भी वो मिलता है और वो ज्यादा स्ट्रांग मिलता है। अब जो, अब यहां एक और खास बात क्या होती है कि जो एटम के पास ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट है वो अपने जैसे एटम्स के साथ खट से अलाइन हो जाता है।
यानी अपने जैसों को भीड़ में शामिल कर ले, आओ मेरे साथ, आओ मेरे साथ, खटाखट खटाखट। जैसे स्कूल में ग्रुप बन जाता है, लड़ने वाले पांच बच्चे एक तरफ, पढ़ने वाले पांच बच्चे एक तरफ, सिंगिंग वालों का ग्रुप अलग, तो अपने जैसों को एक साथ कर लेता है, क्लस्टर्स बना लेता है, कॉलोनी बना लेता है कि खट से। वो कैसे होता है, बहुत ही तेजी से ये काम होता है। तो अपने साथ जिधर मेरा मोमेंट है, अच्छा मोमेंट है, आ जाओ मेरे साथ, तो उसके साथ दस खिलाड़ी और आ गए। यहां तो गिनती काफी ज्यादा होगी समझने के लिए। और किसी का मैग्नेटिक मोमेंट इधर है, उसका उधर था, तो इधर वाले का तुम मेरे साथ आ जाओ, खेलो खेल। तो इस तरीके से बन जाते हैं डोमेन्स। यही चीज यहां बनी हुई है। देखिए अब ये डोमेन्स का ये ये क्या है, इसे डोमेन बोलते हैं। ये देखिए बना भी हुआ है, लेकिन आप समझ भी पा रहे होंगे ये क्या है बेटा, ये डोमेन है जिसकी हमने बातचीत की, ये सारे डोमेन्स हैं। अब ये अगर पूरा मटेरियल आप देखने जाएंगे तो पूरे मटेरियल में इसका टोटल नेट मैग्नेटिक मोमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि ये इधर है तो कोई नीचे वाला भी मिल जाएगा, कोई इधर है तो उसकी विपरीत दिशा वाला भी मिल जाएगा, सब एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। तो जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आप नहीं लगाते हैं उस समय इसका परमानेंट मैग्नेट टोटल मटेरियल का उपलब्ध नहीं होता है। अपने अपने डोमेन्स का तो है, लेकिन एक दूसरे को नलीफाई कर रहे होते हैं। ये बात आप समझ गए होंगे। ये डोमेन का साइज एक मिलीमीटर तक का होता है, जहां तक यहां लिखा भी है मैंने, जिसे आप इस चीजों को समझ पाए। तो देखिए each domain has a typical size of one millimetre, छोटा नहीं है, और बहुत सारे एटम, टेन की पावर इलेवन, इसमें टेन की पावर इलेवन एटम्स होते हैं। तो जब ये एक साथ मिल जाते हैं ना, तो इनका मैग्नेटिक मोमेंट काफी तगड़ा हो जाता है। एक जैसे लड़के, अब मान लो गुंडे टाइप के लड़के हैं और दस लड़के एक साथ आपके सामने खड़े हो जाएं तो डर जाएंगे ना हम लोग, कह रही तो बवालिया लड़के हैं, अब एकदम से सामने आ गए, तो उनका मैग्नेटिक मोमेंट या लड़ने की इच्छा बहुत तगड़ी है, तो हमें थोड़ा घबराहट या किसी भी आदमी को घबराहट होगी। यही काम यहां है कि मैग्नेटिक मोमेंट सभी डोमेन का ज्यादा होता है। तो each domain possesses strong magnetic moment. कैसे मटेरियल्स हैं ये Ferromagnetic वाले, आयरन, निकल, कोबाल्ट वगैरह, और ये एक्सप्लेनेशन वेस्ट ने दिया था। तो ये पूरी बात आप समझ पाए। अब हम समझते हैं कि इनके ऊपर जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाते हैं तो ये कैसे बिहेव करते हैं। तो there are two two types, two module, two methods, जो भी बातें करें। अगर बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड कम है तो ये किसी दूसरी तरीके से रिएक्ट करते हैं, और अगर बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड काफी स्ट्रांग है, काफी स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हो, बाहर वाले का मतलब समझते हो ना कि ये बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड, इसमें मटेरियल रखा है, शुरू में बता चुके हैं। तो अगर ये बी नॉट काफी स्ट्रांग है तो इसका बिहेवियर कुछ और होगा, और बी नॉट थोड़ा सा आराम से कम है तो इसका इसका बिहेवियर कुछ और होगा। आइए फटाफट उसको भी देख लेते हैं। अब यहां पर देखिए ओरिजिन ऑफ फेरोमैग्नेटिज्म में जब हमारा एक्सटर्नल फील्ड कम होता है, या कहीं लिखा होगा when the external field B naught is weak, देखिए बी नॉट का मतलब वही एक्सटर्नल फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड, तो बी नॉट जब कम होता है तो उस दशा में क्या होता है, यहां मैंने बड़ी फोटो भी लगाई है, ये देखिए, ये जब आपने बी नॉट शून्य रखा है तो ये डोमेन एक नेट नेट मैग्नेटिक मोमेंट इधर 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 इधर, तो टोटल नेट शून्य। अब यहां पर वीक बी नॉट है, वीक बी नॉट इस डायरेक्शन में, तो जो उस डायरेक्शन में मैग्नेटिक मोमेंट रखते हैं उनकी वो डोमेन्स बढ़ जाते हैं, उनकी वैल्यू बढ़ जाती है और बाकी लोग घट जाते हैं। ये जो है ना, ये देखिए ये घट गया पिच्चू पिच्चू, इधर वाला तो काफी ज्यादा पिच्चू, अपोजिट जो इसके था। तो ये कहानी हो जाती है कब, जब आपका वीक बी नॉट होता है, बाहर से लगने वाला मैग्नेटिक फील्ड कमजोर होता है, तो उसी डायरेक्शन वाला जो मैग्नेटिक मोमेंट है उसका रीजन जाता है बढ़, उसकी विपरीत वाले का हो जाता है बहुत कम और साइड वाले भी घट जाते हैं। तो ये मैग्नेटाइजेशन या मैग्नेटिक मोमेंट जो है उसी डायरेक्शन में पैदा हो रहे हैं पैरामैग्नेटिक से ज्यादा इस दशा में। लेकिन बी नॉट बाहर वाला काफी तगड़ा लगा दिया आपने, तो ये स्ट्रॉन्ग बी नॉट है जैसा देख रहे हैं। तो क्या होता है, इन सबको भी खींच के वो अपनी डायरेक्शन में कर लेता है। तुम किधर भाग रहे हो, चलो कोई टीचर आ गए, पीटी टीचर आपके बड़े स्ट्रॉन्ग, अब मूछे मूछे वाले, अब जितने बच्चे बदमाश हैं या जितने पढ़ने वाले हैं, जितने गाना गाने वाले हैं, सब के सब एक लाइन में लगो, तो बदमाशी नहीं, फिर एक लाइन में लगना पड़ेगा, क्योंकि बाहर का एक्सटर्नल मैग्नेटाइजिंग फील्ड बहुत तगड़ा है। पीटी टीचर भी खड़े हैं, प्रिंसिपल भी खड़े हैं, वाइस प्रिंसिपल भी खड़े हैं, क्लास टीचर भी खड़े हैं, इतने के सामने किसी की चू करने की मजाल नहीं। वही स्थिति यहां हो गई कि B naught is quite strong, तो जितना भी मैग्नेटिक मोमेंट दाएं बाएं साएं था सब एक डायरेक्शन में आ गया। तो ये कहानी हो जाएगी कब, जब स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक मैग्नेटाइजिंग फील्ड लगाएंगे। बहुत मजेदार चीजें हैं और यही बात यहां लिखी थी, वहां फोटो बड़ी मैंने कर दी थी, तो मैंने कहा आपको दिखाने और समझाने में मजा आएगा, समझ पाएंगे आप। तो ये बात आप समझ गए, यही कहानी यहां हो रही है। The domains aligned in the direction of the B naught grow in size, जब वीक होता है इसके अंदर और ये साइज में ग्रो, बाकी घट गए। स्ट्रॉन्ग के लिए यही बात नीचे लिखी गई जो मैंने आपको समझाई है। तो ये ये देखिए जो फेरोमैग्नेटिज्म है, ये फेरोमैग्नेटिज्म डोमेन थ्योरी से एक्सप्लेन हो रहा है। ध्यान दीजिएगा कि ये जो फेरोमैग्नेटिज्म है ये भी टेम्परेचर डिपेंडेंट है, तो ये भी टेम्परेचर डिपेंडेंट है, इसका भी जिक्र करेंगे अभी।
केवल डायमैग्नेटिज्म टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं था, बाकी सब टेम्परेचर डिपेंडेंट है, Para और फेरो। और यहां पर जो ये मैग्नेटिक मोमेंट बना है, इसने इधर वाले को क्या किया था, रोटेट कर दिया था। तो ये लिखा है बाय रोटेशन ऑफ डोमेन्स, ये ऐसे था, घूम गया, रोटेशन। और यहां क्या था, by displacement of boundaries, boundaries का डिस्प्लेसमेंट है वीक मैग्नेटाइजिंग फील्ड के अंदर। मेरे ख्याल से ये बड़ी, बहुत ही सुंदर बात आप पकड़ पाए होंगे। अब क्योंकि ये टेम्परेचर डिपेंडेंसी है, तो टेम्परेचर डिपेंडेंसी का मामला क्या है, अब आ जाता है क्यूरीज मॉडिफाइड लॉ फेरोमैग्नेटिज्म के लिए, उसको भी देख लेंगे हम लोग। जो भी है सब बहुत ही सुंदर तरीके से पढ़ेंगे जिससे सारे फंडे क्लियर हो जाएं। तो modified Curie's law for ferromagnetic substances. अब ये वही वो पिछला वाला था पैरामैग्नेटिक के लिए, ये फेरोमैग्नेटिक के लिए। तो ये क्या बोलता है, the temperature at which a ferromagnetic substance becomes paramagnetic, उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं क्यूरीज टेम्परेचर या क्यूरीज पॉइंट। ये थोड़ा सा कौन सा कलर है भाई, नीला, तो <laughs> ब्लू कलर है, आपको दिख रहा होगा अलग से, मैंने पूरी ध्यान से चीजें बना रहा हूं। तो ये वो टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पे भाई आप टेम्परेचर बढ़ाते चले गए, बढ़ने से क्या होता है, डोमेन्स अंडबंड होने लगते हैं, अलाइनमेंट गड़बड़ होने लगता है। तो पहले तो फेरोमैग्नेटिज्म था, लेकिन टेम्परेचर बढ़ाते बढ़ाते जब आप एक तरीके से टीसी पर पहुंच गए, तो फेरोमैग्नेटिज्म की कहानी क्या हुई, वो Para में चेंज हो गया। बात समझ में आ गई, वो किसमें चेंज हो गया, पैरामैग्नेटिज्म में। तो this is the temperature TC, जहां पर एक Ferromagnetic material पैरामैग्नेटिक मटेरियल बन जाता है। अब मॉडिफिकेशन हो जाता है Curie's law में। तो Curie's law क्या बोलते हैं, अबव द क्यूरी पॉइंट, यानी इस टीसी के ऊपर टेम्परेचर, इस क्यूरीज टेम्परेचर के ऊपर इन द पैरामैग्नेटिक फेज, क्योंकि वो पैरामैग्नेटिक मटेरियल बन चुका है, the susceptibility psi m is equal to C dash upon C dash constant T minus TC, जहां पर T की वैल्यू TC से बड़ी होगी। ये पैरामैग्नेटिक फेज के अंदर इस तरह की डिपेंडेंसी चालू हो जाती है। तो पुराना जो Curie's law था उसमें देखिए फिर बदल है, वो तो पैरामैग्नेटिक के लिए psi m is equal to C upon T था, फर्क है। ये इसे बोलते हैं Modified Curie's law, ये Ferromagnetic material के लिए लग रहा है। और इसको हम ये भी कहते हैं Curie-Weiss Law. तो कहीं आपसे पूछ ले कि Curie-Weiss Law क्या होता है, तो आप बता पावे कि भैया <laughs> हमने ये पढ़ा हुआ है। देखिए कितना हर चीज मैं आपको बता रहा हूं, मस्त सुंदर सरल एक्सप्लेनेशन, आप मस्त हो जाएंगे, फंडा क्लियर हो जाए, top quality content, toppest quality. <laughs> चलिए आगे की बात करते हैं। अब हम लोग जल्दी जल्दी देखते हैं कि इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है। Properties of diamagnetic substance, theory पढ़ ली हम लोगों ने तीनों, डायमैग्नेटिज्म क्यों था, पैरामैग्नेटिज्म क्यों था और फेरो क्यों था।
समझ गए। अब इनकी प्रॉपर्टीज देखेंगे और कुछ और बातें सीखेंगे आगे बढ़ते हुए। तो आ जाते हैं हम लोग प्रॉपर्टीज पर। ये प्रॉपर्टीज है Diamagnetic Substance के लिए। तो पहली बात, when placed in external magnetic field, diamagnetic field के अंदर मैग्नेटिक मोमेंट मैग्नेटाइजिंग फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में डेवलप होता है, और ये फीबल मतलब काफी कम मैग्नेटाइजेशन डेवलप होता है इन दी अपोजिट डायरेक्शन। आपने देख लिया। अब अगर ये सेकंड पॉइंट क्या लिखा है कि अगर किसी Magnetic Material को आप मैग्नेटाइजिंग फील्ड में रख देंगे तो ये जो लाइंस होती हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, वो उससे जाना जाना पसंद नहीं करती, रिपल्शन करती हैं। यानी मैग्नेटिक फील्ड में इनका रिपल्शन होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसको छोड़कर बाहर से जाना चाहेंगी। तो ये मैग्नेटिक लाइन आ रही है, देखिए इसको छोड़कर दूर हो जाती है। तो इस तरह का मामला यहां मिलता है और यही लिखा है कि Diamagnetic Substance को रखेंगे तो ऐसा मिलेगा। साथ में इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन होता है टोटल, वो पिछले वाले लेक्चर में देखेंगे तो बी बोलते थे उसको, वो बी अब पहले से थोड़ा कम हो जाता है। मैग्नेटिक मोमेंट विपरीत दिशा में। बी क्या होता है? बी होता है जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है बी नॉट प्लस इसके अंदर जितना मैग्नेटिक मोमेंट या मैग्नेटिक फील्ड पैदा हुआ, उन दोनों का जोड़। तो जब जो पैदा हो रहा है वो उल्टी दिशा में और बी नॉट इधर लगा हुआ है, तो दोनों जाके एक दूसरे को कमी तो करेंगे, घट जाएगा नहीं इसमें से। इसलिए इसके अंदर जो मैग्नेटिक इंडक्शन होता है, यानी इस मटेरियल के अंदर जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी पैदा होती है वो थोड़ी सी कम हो जाती है इसके अगेंस्ट में। बात समझ में आई होगी, ये कहानी इसकी। बाकी डिटेल में और चीजें आप पढ़ सकते हैं, ये लिखा है सब इसके अंदर। एक एक चीज रीड करूंगा तो आपको मजा नहीं आएगा। आप ये समझ गए। यहां पर अगली बात देखते हैं कि अगर ये तीसरी बात लिखी, लिखी है कि अगर एक वॉच ग्लास लेते हैं जो आप फिजिक्स के लैब में देख सकते हैं, उसके ऊपर Diamagnetic Material अगर आप रख देंगे तो वो क्या करता है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड से, से दूर जाकर वीक में जाना चाहता है। तो ये देखिए जो पोल्स हैं ये तो स्ट्रॉन्ग रीजन है मैग्नेटिक फील्ड के, पोल्स पर सबसे ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो यहां पर ऐसे रखा था और उसके बाद ये देखिए इकट्ठा हो गया बीच में, क्योंकि इस पॉइंट पर वीक मैग्नेटिक फील्ड है। वीक बी लिख देता हूं, बी मतलब मैग्नेटिक फील्ड, और यहां पर ये स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग बी, यहां भी स्ट्रॉन्ग बी। तो ये क्या करता है बेटा, जैसे आप जान रहे हैं Diamagnetic Substance strong magnetic field को छोड़कर वीक मैग्नेटिक फील्ड में जाने की कोशिश करते हैं, जो कि आप देख पाए। एक एक प्रॉपर्टी सीखते रहेंगे। आगे देखिए, अगर किसी Diamagnetic Material का एक बार ले लें आप और उसको फ्री करने के भैया तुम हॉरिजॉन्टली घूम सकते हो, टांग दीजिए, और यहां नॉर्थ साउथ रख दीजिए, तो कैसे वो जाएगा, इस मैग्नेटिक फील्ड के वो परपेंडिकुलर चला जाएगा। जैसे आप दिख रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड कैसे है, ये डायरेक्शन है मैग्नेटिक फील्ड का एक्सटर्नल, बी नॉट कह देते हैं। तो इसके देखिए परपेंडिकुलर आके रुक गया, ये बी बना भी था, ये बी का मतलब बी नॉट ही है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड। तो ये जो आपका रॉड थी या मैग्नेटिक मटेरियल था वो उसके 90 डिग्री पर चला जाएगा। तो ये मैग्नेटिक फील्ड है, तो मैग्नेटिक मटेरियल ऐसे रखेंगे तो ऐसे घूम जाएगा आपकी तरफ, क्योंकि उसको ये कहां जाना चाहता है, वीक मैग्नेटिक फील्ड में। ठीक है, तो ये पॉइंट भी क्लियर हो गया। नंबर पांचवा देखते हैं, यहां पर लिखा है as a diamagnetic substance developed a weak magnetic moment magnetization, यानी इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन है वो काफी कम होता है और उल्टी दिशा में होता है। तो ससेप्टिबिलिटी एक तो निगेटिव हो जाएगी, उसकी विपरीत दिशा में मैग्नेट मैग्नेटिक मोमेंट डेवलप हो रहा है। साई एम की वैल्यू होती है M by H, M vector quantity है, तो एम की दिशा उल्टी है, इसलिए आप देखेंगे कि Diamagnetic material की ससेप्टिबिलिटी माइनस होती है और छोटी माइनस होती है, मतलब it is not less than minus one ऐसा बोले आप। तो uh, ये लिखा हुआ है of diamagnetic material is small and negative, ये काफी स्मॉल निगेटिव होता है, Diamagnetic material की बात कर रहे हैं। और बिस्मिथ की देखिए लिखी हुई है। फिर रिलेटिव परमेबिलिटी जो कि म्यू आर से जानते हैं, और म्यू आर का रिलेशन वन प्लस साई एम हम पहचानते हैं। तो अगर ये चीज जीरो से कम है और माइनस वन से बड़ी है तो म्यू आर की स्थिति क्या हो जाएगी, म्यू आर पॉजिटिव होगा लेकिन लेस देन वन होगा। मैं लिख दूं अगर यहां पर तो mu R less than one होगा लेकिन पॉजिटिव, निगेटिव नहीं होगा, क्योंकि ये माइनस वन से बड़ा थोड़ी होने, छोटा थोड़ी होने वाला है। तो ये भी ये चीजें पूछी जाती है, मैंने आगे टेबुलर फॉर्म में भी बताया है, जैसे आप इसको याद कर सके, ध्यान रख सके। ठीक, तो ये Diamagnetic Substance में म्यू आर की वैल्यू जीरो से एक के बीच में आने वाली है। म्यू आर होती है रिलेटिव परमेबिलिटी। अब अगली बात, जैसा हम लोगों ने देखा था कि इसकी ससेप्टिबिलिटी जो होती है Diamagnetic Substance की, ये टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट होती है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, is independent of the magnetizing field से भी इंडिपेंडेंट और टेम्परेचर से भी इंडिपेंडेंट। तो ये जो साइड आया लिखा हुआ है, टेम्परेचर कुछ भी बढ़ा दो ये बढ़ने वाला नहीं है, तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंसी शो करता है ये। आगे देखते हैं, the magnetization of diamagnetic substance last so long as the magnetizing field is applied, यानी जैसे ही आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को हटावेंगे वैसे ही इसका जो मैग्नेटाइजेशन अपोजिट डायरेक्शन में डेवलप हुआ था थोड़ा सा, वो तुरंत चला जाएगा। जैसे ही मैग्नेटिक बाहर की मैग्नेटिक फील्ड हटी वैसे ही इसका मैग्नेटाइजेशन अंदर का खत्म हो गया। तो यही लिखा है, आप समझ गए होंगे इसमें। अब इसी बात को ना एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और हम देखते हैं कि जो सुपर कंडक्टर्स होते हैं, इसके अंदर डायमैग्नेटिज्म कैसे पैदा हो रहा है, क्योंकि इससे बड़ा फायदा हमको हो रहा है। जो बुलेट ट्रेन चलती हैं जापान में खासतौर पर, वो हवा में चलती हैं, जो रेल्स होती हैं उस पर रगड़ती नहीं है, वो डायमैग्नेटिज्म की वजह से होता है। अब वो जब हवा में चलेंगी तो फ्रिक्शन नहीं होगा, वियर टीयर नहीं होगा, स्पीड बहुत ज्यादा कर सकते हैं, झटके कम लगेंगे। हवा हवा में मैग्नेटिक ट्रेन्स जो रहती हैं, आप समझ पा रहे होंगे किस प्रिंसिपल पे काम करती हैं, वो इस प्रिंसिपल पे काम करती हैं, diamagnetism in super conducting materials. ये प्रिंसिपल है उसका। क्या प्रिंसिपल है देखिए, when a metal is cooled to a temperature below its critical temperature, हम लोगों ने क्रिटिकल टेम्परेचर पढ़ा था, जब क्रिटिकल टेम्परेचर से कम करते हैं तो कोई मटेरियल सुपर कंडक्टर बन जाता है, सभी नहीं, जिनके अंदर ऐसे गुण होते हैं। तो आपने इतना कम कर दिया, जैसे पारे के लिए फोर केल्विन की आप बात करते हैं, तो जब आ, क्या बोलते हैं, जब टेम्परेचर को काफी घटाया आपने और घटाकर क्रिटिकल टेम्परेचर से कम किया तो वो सुपर कंडक्टर बन गया और काफी कम टेम्परेचर पर वो परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म को प्राप्त कर गया। क्या हुआ? परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म। जो Diamagnetic material है उनका टेम्परेचर जब लो करते चले जाओगे तो एक तो वो सुपर कंडक्टर भी बन गए और साथ में परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म। परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म का मतलब क्या होता है कि साई एम की वैल्यू जो हमारी जीरो से कम थी, निगेटिव थी डायमैग्नेटिज्म के लिए, और माइनस वन से छोटी नहीं होती थी, छोटा होता था, वो परफेक्टली माइनस वन हो जाएगी। इसका मतलब क्या है? परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म, डायमैग्नेटिज्म, ठीक है, ये इसके अंदर हो जाता है। तो the magnetic line of force get completely expelled from it and it repels a magnet, यानी जो मैग्नेटिक फील्ड आप बाहर से लगाओगे, ये एक Diamagnetic Substance है, वो कोई भी इससे जाना पसंद नहीं करेगी, सब इसको रिपल करके चली जाएंगी। ये Diamagnetic Substance है, तो कोई नहीं, सबको कहेगा कोई एक भी नहीं अंदर आने दूंगा मैं, ऐसी स्थिति बन जाती है। तो अब यहां पर इन मटेरियल्स के लिए साई कितना होगा? माइनस वन, और हमने देखा था कि म्यू आर की वैल्यू वन प्लस साई एम होती है, तो अगर हम लोग साई एम माइनस वन रखेंगे तो म्यू आर कितना आ जाएगा? म्यू आर जीरो आ जाएगा। यही यहां पे लिखा, बहुत सरल है सब, ये लिखा हुआ है। अब आपने Diamagnetic material लगा दिया और आप मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ही आपने कूल डाउन किया था मामला, तो ये ट्रेन क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड वाली, वो उससे जाएगी नहीं, उसके ऊपर ऊपर से जाएगी, अंदर जानी नहीं है। तो ये एलिवेटेड ट्रेन्स का this This phenomena of diamagnetism in superconductor is called the Meissner effect. ये एक बार और जिक्र हम लोग कर चुके हैं, ये मेजनर इफेक्ट होता है। और ये जो कूलिंग की जाती है ये मैग्नेटिक फील्ड के अंदर की जाती है, ध्यान रखिएगा, मैग्नेटिक फील्ड है, कूल डाउन कर रहे हैं तभी घटना घट जाती है। और this effect forms the basis for running magnetic magnetically elevated levitated superfast trains, वो जो मैग्नेटिक Magnetism से चलती हैं। तो ये सुपर कंडक्टर्स में डायमैग्नेटिज्म कैसे हो रहा है और उससे क्या फायदा हमने खींचा है, ये आपको दिखाई पड़ा, जिससे पूरी आपकी जबरदस्त कॉन्सेप्ट क्लैरिटी बनती चली जाए। अब अगली बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ पैरामैग्नेटिज्म। अभी तो डाया का सीख लिया, अब Para में आप जानते थे मैग्नेटाइजेशन कैसा होगा, उसी दिशा में कम होगा, उसी दिशा में जिस दिशा में मैग्नेटिक फील्ड है। साथ में मैग्नेट लाएंगे तो अट्रैक्ट करेगा इसे थोड़ा सा, और ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में जाने का प्रयास करते हैं। मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर से जाना पसंद करती है, कम जाती हैं लेकिन जाने का इच्छा रखती हैं, जाती हैं। फेरो में बहुत ज्यादा जाती हैं। यही लिखा, when placed in external magnetic field a paramagnetic substance develops feeble magnetization in the direction of the applied field. वो हम लोग पीछे देख चुके हैं कि जब भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आप लगाओगे, इस मटेरियल के अंदर इसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन पैदा हो जाता है। तो ऐसे मटेरियल को बोलते हैं फेरोमैग्नेटिज्म। पैरामैग्नेटिज्म फेरो में बहुत ज्यादा पैदा हो जाएगा। अब यहां पर देखिए मैग्नेटिक फील्ड आपने लगाया तो इसके अंदर से लाइनें जाना पसंद कर रही, रिपल नहीं करेंगी, अट्रैक्शन हो रहा है। तो इसके अंदर टोटल जो मैग्नेटाइजेशन होता है या मैग्नेटिक फील्ड बनती है, इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर, वो ज्यादा हो जाती है पहले से। एक तो बी नॉट बाहर वाला वो तो अंदर है ही, साथ में इसके अंदर भी पैदा हो गया उसी डायरेक्शन में, तो बी नॉट में इसकी जो ड्यू टू इंडक्शन वो भी पैदा हो जाती है, तो B naught plus induced magnetic field दोनों मिलके बी पहले से ज्यादा हो जाते हैं। तो ये बात भी दिमाग में रखिए। आगे चलते हैं और देखते हैं कि अगला प्रॉपर्टी हमारे लिए क्या है। अब यहां पर देखिए वॉच ग्लास की घटना है, जैसे लास्ट टाइम देखा था, आराम से समझ जाएंगे। यहां पर आपने किसी Paramagnetic material को लगाया तो स्ट्रॉन्ग फील्ड तो ये नॉर्थ और साउथ है, वो कहां जाना चाहता है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में। तो देखिए यहां पे पिचक गया और इकट्ठा हो गया नॉर्थ के पास, साउथ के पास, बीच में वीक मैग्नेटिक फील्ड और नॉर्थ साउथ पोल्स में तो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होगा ही, उस दिशा में ये भागते हैं या इकट्ठा हो जाएंगे। ये भी बात आपने बड़े शानदार तरीके से सीख ली। आगे चलते हैं। अब इसको जब आप लटका देते हैं किसी मैग्नेट को, तो मैग्नेटिक फील्ड की दिशा में ही ये मटेरियल पैरेलल चला जाता है, जैसे जिस दिशा में बी है उसी दिशा में ये लटका हुआ जैसे आपको दिख रहा है, parallel to the magnetizing field. Dia में क्या था, perpendicular to the magnetizing field, ये भी बात हम लोग समझ पाए। अगली बात करते हैं, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस जो होते हैं वो magnetization in the direction of magnetizing field पैदा करते हैं। तो साई एम की जो वैल्यू होती है वो ससेप्टिबिलिटी वो पॉजिटिव होती है, उसी डायरेक्शन में पैदा हो रहा है, लेकिन कम होती है। तो यहां पर ये वैल्यू लिखी है of the magnetizing field, so the susceptibility has small but positive value. तो ये देखिए एक एग्जांपल के तौर पे एल्यूमिनियम की लिखी हुई है जो साई काफी ज्यादा छोटी है, तो साई पॉजिटिव तो होगी, ये ध्यान रखिएगा, आपसे बड़ा पूछ लिया जाता है। इसके लिए ग्रेटर देन जीरो तो होती है लेकिन छोटी होती है। फेरो में ये ग्रेटर देन जीरो भी होगी और काफी बड़ी, हजार हजार निकल आती है वैल्यू, यहाँ पे छोटी है। और म्यू आर क्या होगा, वन प्लस साई एम होता है, ये पॉजिटिव वैल्यू है तो म्यू आर की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो जाएगी और काफी बड़ी नहीं होगी वन से, मतलब वन से काफी काफी वन से बड़ी लेकिन बहुत बड़ी नहीं। तो the relative permeability mu R one plus I M for a permanent material has a value slightly greater than one, slightly greater than one. ठीक है, मैंने और स्लाइड डाली है जैसे आपकी नजर से ये चूके ना किसी कीमत पर। आइए देखते हैं आगे। हमने यहां देखा था कि जो पैरामैग्नेटिक मटेरियल होते हैं उन पे टेम्परेचर डिपेंडेंसी होती है, Curie's law पढ़ा था टेम्परेचर को लेके, वही चीज यहां ठोक पीट दी गई है, इक्वल टू का साइन आएगा, तो ये चीज यहां पर लगा दी गई है। तो यहां पर आप देख रहे हैं साई और टी में हमने देखा था psi is inversely proportional to temperature, जैसे जैसे एब्सोल्यूट टेम्परेचर बढ़ाएंगे ससेप्टिबिलिटी घटती चली जाएगी। इसी को हम बोलते थे Curie's law for paramagnetic materials या सब्सटेंसेस। ये हमसे सीख चुके हैं, यही बात यहां पर कॉपी पेस्ट हो गई है, ये Curie's law. For a given temperature the intensity of magnetization, ये टर्म के बारे में थोड़ी सी आपको दिक्कत अगर हो तो पिछला लेक्चर जरूर देखिएगा। छह सात टर्म है, छह की आठ टर्म्स हैं जो सारी चीज क्लियर करते हैं, तो ये चीजें ज्यादा आसान लगेंगी। तो ये क्या है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन या मैग्नेटाइजेशन भी बोलते हैं, मतलब उस मटेरियल के अंदर कितना मैग्नेटाइजेशन डेवलप हुआ है, ठीक, जो आपने एक्सटर्नल फील्ड पे रखा था, is proportional to the magnetizing field. So the susceptibility psi m and permeability mu no, mu m do not show any variation with the field. तो इस बात को भी पकड़ लीजिए कि ससेप्टिबिलिटी और परमेबिलिटी कोई भी मटेरियल की बाहर वाली जो मैग्नेटाइजिंग फील्ड है उससे कोई वेरिएशन शो नहीं करती। आगे as soon as the magnetizing field is removed, जैसे ही आप बाहर की मैग्नेटाइजिंग फील्ड हटाते हैं तुरंत ही इसका Magnetism चला जाता है। जो उसी डायरेक्शन में डेवलप था वो तुरंत चला जाएगा, जैसे ही बाहर की फील्ड हटी वैसे ही खल्लास, है ना। ये बात इसकी अलग कहानी हो गई। अब प्रॉपर्टीज ऑफ Ferromagnetic material हम देख लेते हैं, ये तो दो हो ही गई हमारी। अब आगे की बात, इसमें जो Para में हो रहा था उसके बिग डैडी हैं, वो चीज ज्यादा हो जाएगी, ऐसे समझ सकते हैं। तो यहां पर जो जब किसी मटेरियल को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो जो इसके अंदर मैग्नेटिक मोमेंट या मैग्नेटाइजेशन डेवलप होता है वो काफी स्ट्रांग हो जाता है। This is very strong, ये काफी Para में कम था, इसमें ज्यादा है। इसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके अंदर से बहुत ज्यादा जाने की कोशिश करती हैं, पसंद करती हैं, तो सोचती हैं जितनी चली जाओ उतना बढ़िया है। तो यहां पर वहां पर कुछ हो रही थी Para में, इसमें बहुत हो रहा होगा। आगे देखते हैं हम लोग, when a ferromagnetism substance placed in non-uniform magnetic field is moves from weaker to stronger। आपने देखा था कि स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में जाना पसंद करते हैं Ferromagnetic Material और काफी ज्यादा जाना पसंद करते हैं। अगला, अगर इसको सस्पेंड कर देंगे रॉड को मैग्नेटिक फील्ड में, ये देखा था ना पिछली बार, ये नॉर्थ ये साउथ, और ऐसे रॉड लगाएंगे तो रॉड ऐसे ही जाएगी, मैग्नेटाइजिंग फील्ड की दिशा में ही पैरेलल हो जाएगी, लेकिन बहुत तेजी से जाएगी। अगर ऐसे छोड़ो तो खट से चली जाएगी क्विकली, है ना, ऐसा काम हो जाएगा। अब यहां पर ये अगली बात जो कही गई है, the intensity of magnetization M, वही बात, is proportional to the magnetizing field intensity H। M होता है किसी मटेरियल के अंदर कितना मैग्नेटाइजेशन डेवलप हुआ है, H का मतलब होता है जो बाहर से मैग्नेटिक फील्ड लग रही है उसकी इंटेंसिटी क्या है। क्लैरिटी के लिए पिछला video. For moderates value of H, H का मतलब आपको समझाने के लिए ये जो बी नॉट था यही समझ लीजिए इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजिंग फील्ड को हम H बोलते हैं। तो मॉडरेट वैल्यू H के लिए M इंक्रीज करता है रैपिडली, M आपका इंक्रीज करेगा काफी तेजी से, और जब यही वैल्यू और फिर तेजी से large value of H, for large value क्या होगा, अटेन्स कांस्टेंट, क्या लिखा है, M increases rapidly and then finally attains constant value for large H। और लार्ज H कर देंगे तो M हम आपका कांस्टेंट वैल्यू होगा, मतलब क्या हो गया, सारे अलाइंड हो गए, अब सेचुरेशन हो गया, कोई एटम बचा ही नहीं है जो जिसका मैग्नेटिक मोमेंट उधर ना डेवलप हो रहा हो। तो ये सेचुरेशन वाली बात हो जाती है, थोड़ा सा आप देखेंगे जब, ठीक। तो ये बात, ये जो टर्म्स हैं ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी है, ये इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन है। इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजिंग फील्ड का मतलब बाहर वाली जो फील्ड है उसका कितना इंटेंसिटी है, और मैग्नेटाइजेशन इंटेंसिटी का मतलब है जो मटेरियल में डेवलप हो रहा है मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटिक मोमेंट, वो उसकी इंटेंसिटी कितनी है। ठीक, पिछला वीडियो देख सकते हैं, उससे टर्मिनोलॉजी बड़ा मजेदार हो जाएगी। खैर एक कदम आगे और चलते हैं। ससेप्टिबिलिटी को हम जानते हैं एम अपॉन एच होता है, एम एच के बारे में बता दिया था मैंने काफी काम भर का। तो susceptibility of a ferromagnetic material has a large positive value, क्योंकि इसका जो डेवलप हो रहा है मैग्नेटिक मोमेंट काफी ज्यादा है in the direction of magnetizing field. ये जो एम है ना, ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी है, और मैंने आपको बताया था कि ये जो एम होता है इसका वैल्यू एम अपॉन वी होता है। ये total magnetic moment of the substance और वी है टोटल वॉल्यूम, तो दिशा तो वही है ना, तो ये वैल्यू आप जान ही रहे हैं, ये ज्यादा होगा एम, तो एम अगर किसी गिवन वॉल्यूम के लिए तो एम भी काफी ज्यादा होगा, एम ज्यादा होगा तो ये साई एम भी बहुत ज्यादा हो जाएगा, और इसकी वैल्यू हजार तक चली जाती है, अभी कहीं लिखा होगा हजार नहीं जाए, हजार म्यू आर की जाती है। तो and M is quite greater than H for a ferromagnetic material, it is of the order of several thousands. ये आपको सेवरल थाउजेंड तक आपको दिखाई पड़ेगी, हजार से भी ज्यादा जाएगी, क्योंकि इसमें और इसमें एक ही का तो फर्क होता है, म्यू आर और साई एम में। अब म्यू आर की बात करेंगे, और ferromagnetic material has a large positive value, mu R large positive value है, it is of the order of several thousand. तो म्यू आर आपका आयरन के लिए एक हजार लिखा हुआ है, ऐसे बात यहां पकड़ में आ गई। देखिए आगे यहां पर Curie Curie modified law for ferromagnetism या क्यूरी वेस्ट लॉ पिक्चर में आता है, जो आपको मैंने समझाया था अलग से। तो साई एम की value C dash upon T minus T C, और टीसी वो पॉइंट है क्यूरी पॉइंट जहां पर Ferromagnetic Material पैरामैग्नेटिक बन जाता है और उसके ऊपर के टेम्परेचर में पैरामैग्नेटिज्म ही रहेगा, उस फेज में ये प्रोपोर्शनलिटी आती है। ये तो हम लोगों ने अभी लॉ में समझा ही था। अब at a certain temperature called the Curie point, the susceptibility suddenly falls and the ferromagnetic substance becomes paramagnet. ये हम लोग समझ चुके थे, वही बात है। टेम्परेचर डिपेंडेंसी इसके अंदर भी है और उसमें तो थी ही Para में, डाई में नहीं होती है, याद दिला रहा हूं जैसे भूले ना। The magnetization developed depends not only the value of magnetizing field but also on the past magnetic magnet magnetic and mechanical history of the material. यहां पर क्या है बेटा, थोड़ा सा जो पढ़ा वो जो बताने की कोशिश बता रहे हैं कि ये जो बाहर का मैग्नेटाइजिंग फील्ड था, इसे बोलते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड एक्सटर्नल वाला, और इसके अंदर जो मैग्नेटाइजेशन डेवलप हो रहा है, ये मैग्नेटाइजेशन जो डेवलप हो रहा है ये केवल मतलब मैग्नेटाइजिंग फील्ड पे तो डिपेंड कर ही रहा है, ये इस चीज पे डिपेंड भी करता है कि इसका इतिहास क्या रहा है इस मटेरियल का। तो ये बात लिखी है, past magnetic and mechanical history of the material. पहले क्या इसको मैग्नेटाइज किया जा चुका है, स्ट्रांगली किया जा चुका है, क्या किया गया है, इस पे भी डिपेंड करेगा। तो इसके अंदर कितना मैग्नेटाइजेशन हो रहा है। बाकी ये बी नॉट पे तो डिपेंड कर ही रहा है, बी नॉट ज्यादा तो इसके अंदर ज्यादा। A ferromagnetic substance retains magnetism even after the magnetizing field is removed. यानी अगर बी नॉट हटा भी लोगे तो भी उसके अंदर मैग्नेटिक मैग्नेटाइजेशन, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी रह जाती है। बाकी दोनों जो पढ़े थे डाई Para, इसमें नहीं रह जाती थी, जैसे ही हटाया मैग्नेटाइजिंग फील्ड वैसे ही वो खट से खत्म। <laughs> लेकिन यहां मैग्नेटाइजिंग फील्ड हटाया तो भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी रह जाती है Ferromagnetic Material में। तो ये बात भी आप पकड़ पाए होंगे। अब इसी बात को ना पूरा मैंने क्या किया है, आपके लिए टेबल बनवा दी है, जिससे आप इन प्रॉपर्टीज को जो मैंने अलग अलग बताई है एक साथ आप देख सके। तो मैं इनको दोबारा पढ़ के नहीं बताऊंगा, ये पहली स्लाइड है, देखिए प्रॉपर्टीज, फिर ये डायमैग्नेटिज्म, Para और फेरो, ये भी आपको मिल जाएगी। और जहां पर जो चीजें हमें नजर दिलवानी है वो बात कर लूंगा। जैसे ये बात देखिए हम लोगों ने सीखी थी, इसी तरह इसकी बात देखिए, और आगे इसकी हजार से ज्यादा ससेप्टिबिलिटी की बात कर रहे हैं हम लोग। ये म्यूआर की बात है, ये आपके एमसीक्यू में बड़े पूछे जाते हैं और उसमें घुमा दी कंपटीशन नीट वीट में भी खूब पूछे जाते हैं। तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए, खट से सवाल हो जाते हैं, आपके यहाँ भी एमसीक्यू आने वाला है। तो इस तरह से ये बात हो जाती है। इसकी दूसरी स्लाइड जो है उसमें भी आप इन बातों को पढ़ लीजिएगा, जो बातें बताई हैं सब वही बातें इसके अंदर लिखी हैं। और ये जो Hysteresis इफेक्ट है, ये भी Hysteresis देखेंगे क्या होता है तो आप ज्यादा समझ पाएंगे कि डायमैग्नेटिज्म में क्या है। B vector shows no hysteresis. अब Hysteresis का मतलब क्या है ये अभी हम दस मिनटों में सीखने वाले हैं। B vector shows no hysteresis और इसके फेरो में बी वेक्टर शोज Hysteresis. तो जो जो Hysteresis इफेक्ट है, जो बी वेक्टर है, वो बी वेक्टर आपका कोई Hysteresis शो नहीं करता डाई Para में, लेकिन फेरो में शो करता है। क्या होता है अभी हम लोग देखने वाले हैं। तो ये मेरे ख्याल से बात कंप्लीट हो जाती है। ये एक इंपॉर्टेंट नोट है जो आपके दिमाग में रहना चाहिए और इससे पूछा भी जाता है। ये वही बातें जो हम लोगों ने पढ़ी हैं, बस मैंने एनसीईआरटी से इस स्लाइड को बना दिया है जिससे आपके दिमाग में बात अटक जाए। <laughs> तो इंपॉर्टेंट नोट क्या है, in terms of susceptibility psi m, diamagnetic की ससेप्टिबिलिटी निगेटिव, Para की पॉजिटिव लेकिन बहुत छोटी, फेरो की काफी बड़ी पॉजिटिव वैल्यू। हम सीख चुके हैं फिर भी। अब इसको अगर इस, इस टेबल पे ध्यान दें जो कि एनसीईआरटी में दी हुई है, तो आपको और क्लैरिटी मिलेगी और इससे एमसीक्यू बड़े बनते हैं। तो this is very important.
और कई बच्चे इसको गलत कर देंगे, इस पे ध्यान नहीं देंगे। तो Diamagnetic के लिए यहाँ पे जो ये एप्सिलॉन लिया गया है, ये स्मॉल पॉजिटिव वैल्यू है, लिखा भी है इसके अंदर कहीं, epsilon is a small positive number. तो Diamagnetism में क्या हुआ, माइनस वन से जीरो माइनस वन हो जाएगा, तो सुपर कंडक्टर की बात चल रही थी, परफेक्ट डायमैग्नेटिज्म। तो माइनस वन से जीरो के बीच में, यहाँ साइज जीरो से लेकर बहुत छोटी पॉजिटिव वैल्यू, और ये एक से काफी बड़ी फेरो। फिर हम म्यू आर की बात करते हैं तो उसके लिए म्यू आर जीरो से एक के बीच में आएगा, क्योंकि हमें रिलेशनशिप पता है mu R is equal to one plus psi M. इसी से आप निकाल भी सकते हैं, कहां तक निकालेंगे याद ही कर लीजिए। रिलेटिव परमिटिविटी क्या मिलती है, जीरो एक के बीच में जीरो हो सकती है सुपर कंडक्टिंग मटेरियल के लिए, परफेक्ट Diamagnetism के लिए, और म्यू आर की वैल्यू एक से बड़ी और बहुत बड़ी नहीं, थोड़ी ही बड़ी। फेरो में म्यू आर काफी ज्यादा एक से बड़ा। और फिर हम लोग बात करते हैं म्यू की, ये रिलेटिव परमेबिलिटी है, ये परमेबिलिटी ऑफ द मीडियम है, और ये म्यू नॉट क्या है, permeability of the free space. इससे ये छोटी होती है, उल्टा बन रहा है ना, तो mu is less than mu naught, mu is greater than mu naught, और here mu is quite large, very large than mu naught. तो इस टेबल के माध्यम से आपको क्या बताने की कोशिश की है कि भाई ये पॉइंट आप जरूर ध्यान रखेंगे। बहुत सुंदर सी बात हो गई। अब हम लोग Hysteresis देखते हैं, और Hysteresis क्या होता है, आनंद लेते हैं इसका। देखिए क्या कहानी है इसके अंदर, ये कांड क्या है। ये ऐसा है कि जब एक मैग्नेटिक मटेरियल को आप लेते हैं और उसको आप बार-बार मैग्नेटाइज करते हैं और डीमैग्नेटाइज करते हैं। अब आप सोचेंगे ऐसा करते कहाँ हैं, तो जो आपका ट्रांसफार्मर होता है ना, उसकी जो कोर होती है वहां ऐसी होता है, मैग्नेटिक फील्ड बनता है फिर अपोजिट बनता है, तो एक बार मैग्नेटाइज हुआ, एक बार डीमैग्नेटाइज हुआ, मैग्नेटाइज हुआ, डीमैग्नेटाइज हुआ, ये चलता रहता है। तो हम यहां पर इस बिहेवियर को स्टडी करना चाहते हैं कि भाई हमने किसी चीज को मैग्नेटाइज किया, फिर हम डीमैग्नेटाइज कर रहे हैं, निगेटिव डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हैं, हम देखते हैं मटेरियल कैसे बिहेव करते हैं, क्योंकि इन मटेरियल का बिहेवियर समझ के हमें जहां इस्तेमाल करना है, जैसे कि परमानेंट मैग्नेट बनाने हैं, इलेक्ट्रिकल मैग्नेट्स बनाने हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाने हैं, या ट्रांसफार्मर के अंदर कोर लगानी है, तो हम डिसाइड कर पाए कि कौन सा मटेरियल किस कहानी के लिए बेहतर है। ठीक, Hysteresis का जो मीनिंग होता है वो होता है डिलेड, डिले होना। तो आखिर कौन सी चीज डिले हो रही है, तो हम ये देखेंगे कि जब हम शुरू में उस मटेरियल को मैग्नेटाइज करते हैं, बाहर वाली फील्ड लगाते हैं, मैग्नेटाइजिंग फील्ड, उसमें वो मटेरियल मैग्नेटाइज होता है। तो जब वो मैग्नेटाइज होता है, जब हम वापस आते हैं डीमैग्नेटाइजर वाली फील्ड पे, तो वही मैग्नेटिक फील्ड जब उसी वैल्यू पे पहुंचता है तो हम देखते हैं उसका मैग्नेटाइजेशन का वही वैल्यू नहीं आता है। अब जो मैंने बोला आप ऐसे नहीं पकड़ पाओगे, मैं ये फिगर में दिखाऊंगा तो आप समझ पाओगे कि डिलेट का मतलब क्या है। अभी हम दिखा देते हैं डिलेट का मतलब क्या है। तो देखिए यहां पर रेड कलर लेता हूं, ये कहानी क्या है, एक Hysteresis लूप है या Hysteresis कर्व है। क्या है कहानी? इस दिशा में जो बना है वो एच है। What is H? H का मतलब होता है इन जो आप मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी, यानी ये जो आप समझिए बढ़िया, ये जो बी नॉट लगाते हो ना, इसी से रिलेटेड होता है एच। तो इसकी जो इंटेंसिटी होती है उसको एच बोलते हैं। है तो ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड वाला या एक्सटर्नल फील्ड वाला ही मामला। और मटेरियल जो रखोगे उसके अंदर ये बी है, तो बी इसके अंदर का मामला है, मतलब induced magnetic field, induced magnetic field total in the material. तो हम इस H और इस B जो इसके अंदर हुआ है उसके बारे में ग्राफ बना रहे हैं। बात समझ में आ रहे हैं ना? तो H हम ये बाहर वाला बढ़ाते जाएंगे और इसके अंदर का टोटल मैग्नेटिक फील्ड देखेंगे उस पर क्या हो रहा है। बहुत सुंदर। तो देखिए यहां पर रेड कलर वापस लेता हूं जैसे समझा पाऊं। यहां पर शुरुआत आप जीरो से करते हैं, इनिशियल बिल्डअप लिखा, यानी शुरू में आपने H बढ़ाना शुरू किया। H का मतलब बाहर वाली फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी, यानी बाहर वाली फील्ड का इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं। तो जो मटेरियल था उसका ये बी है, बी मतलब इसके अंदर का मामला, वो बढ़ता चला गया। भाई बाहर की फील्ड बढ़ाएंगे तो अंदर वाला मटेरियल उसके अंदर मैग्नेटिक इंडक्शन ज्यादा हो जाएगा, डेवलप होने लगेगा टोटल मिला के। ये बढ़ता गया बढ़ता गया और एक ऐसा पॉइंट आया कि सैचुरेट कर गया। भाई उसके अंदर जितने भी मान लीजिए Para की बात सोच रहे हैं या हम फेरो की सोच रहे हैं, वो मट, वो सारे जो एटम्स थे सब एक दिशा में अलाइन हो चुके हैं, यानी कोई एटम बचा नहीं कि अलाइन हो। तो इसके बाद आपको बी, अगर आप एच बढ़ा भी देंगे तो बी बढ़ता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि कोई एटम बचा ही नहीं है जो मैग्नेटाइजेशन उस जगह अलाइन नहीं किए। अब हम क्या करते हैं, इसके बाद एच को घटाना शुरू करते हैं। पहले बढ़ाया था, अब देखिए घटाया। जब हम बढ़ा रहे थे, सपोज करिए इस वैल्यू पे, इस एच की वैल्यू के लिए इतना बी बना था शुरू में, ये एच की वैल्यू है। जब हमने वापसी की तो इसी एच के वैल्यू के लिए देखिए यहां पर हमको बी ज्यादा मिल रहा है, यानी एच तो घट गया, बी नहीं घट पाया उतना, इतना घटना था शुरू के लिए, तो बी पीछे चल रहा है। B is delayed, B is lagging behind H. आप पकड़ पा रहे हो ना, ये पूरे चक्र में यही होता है, एच आगे आगे चलता है, बी पीछे पीछे चलता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं Hysteresis. Hysteresis का मतलब ही होता है डिलेड।
क्या डिलेड हुआ समझे? जब शुरू में आप H बढ़ा रहे थे तो मैग्नेटिक B, इसके अंदर का B ये आ गया था, लेकिन जब घटाया है तो B यहां नहीं पहुंच पाया, यहीं पे लटका, यहां आने के लिए तो यहां पहुंचा, ये तब आया है, तो ये ज्यादा रहा B, उतनी वैल्यू नहीं अचीव कर पाया, घटा है काफी देर बाद जब यहां पहुंचा है, तो B is lagging behind H। एकदम सुपर क्लैरिटी आपको दे रहा हूं, हजारों लाखों रुपए की फीस देंगे तो भी ऐसा कंटेंट आपको मिलने वाला नहीं है। बड़ा मन से बना रहा हूं वीडियो, तो आप इसका एंजॉय कीजिए, नोट्स बनाइए। तो ये लैग कर रहा है, तो आपने देखा जब हमने वापसी की और यहां पहुंच गए जीरो पर, तो जीरो पहुंचने पर भी इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड कितना है, बी। इस ओबी को हम बोलते हैं रिटेंटिविटी। लाल कलर दिखेगा नहीं तो वापस, ये जो ओबी वैल्यू है इसको बोलते हैं रेसिडुअल Magnetism और रिटेंटिविटी और रेमेनेंस। मतलब आपने बाहर का फील्ड एच जीरो कर दिया है, हटा लिया, ये जीरो हो गया ना यहां, उसके बावजूद भी उस मटेरियल में बी है, तो ये रेसिडुअल बचा हुआ मैग्नेटिक फील्ड है, इसी को बोलते हैं रिटेंटिविटी या रेमिनेंस। आप समझ गए होंगे। अब इसके आगे क्या करते हैं, हम मानते नहीं हैं, हम इस H की डायरेक्शन H ही थी, हम H की डायरेक्शन ऐसी कर देते हैं विपरीत दिशा में। तो ये विपरीत दिशा में जब हम कर, यहां से जीरो से चले विपरीत दिशा में कर रहे हैं। अब जब हम करते हैं तो इसको B को जीरो करने के लिए हमें इतना H देना पड़ता है। OC देख रहे हैं, विपरीत दिशा में H लगाना पड़ता है तब आपका जीरो आता है। इस वैल्यू को क्या कहते हैं, तो the value of reverse magnetism field intensity H जो ये ये है, इसको हम बोलते हैं coercivity for the residual magnetism of a sample to become zero. इसे बोलते हैं कोएर्सिविटी ऑफ द मटेरियल या सैंपल। यानी ये अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड जो उसके अंदर का बी खत्म कर रहा है, इसे क्या बोलेंगे, कोएर्सिविटी ऑफ द मटेरियल, जो सैंपल रखा है आप। बहुत अच्छी बात है। फिर उसके आगे हम लोग आगे चलते, फिर घटाते जाते, ये बढ़ा जा रहे हैं ना, एच बढ़ाते जा रहे हैं माइनस में विपरीत दिशा में। फिर ऐसा समय आता है कि इस मटेरियल में सैचुरेशन हो जाता है, विपरीत दिशा में लगाने पर विपरीत दिशा में मैग्नेटाइजेशन, यानी उसी डायरेक्शन में मैग्नेटाइजेशन बन जाता है। फिर हम यहां से चालू होते हैं, एच को पलटते जाते हैं एच में, तो इस तरह का कर्व हमको देखिए मिलता है। तो ये पूरी बात आप समझ गए, ये ओसी और ये दो कीवर्ड्स हैं इसमें। तो रिटेंटिविटी का मतलब क्या है कि मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी, यानी कि H को जीरो करने पर जो रिटेंशन ऑफ Magnetism रह जाता है सैंपल में, मटेरियल में, उसे बोलते हैं रिटेंटिविटी। कोएर्सिविटी क्या है, वो निगेटिव H जब हम उसके अंदर के मैग्नेटाइजिंग मैग्नेटाइजेशन को शून्य कर देते हैं मटेरियल के। तो ये बात आप यहां पर सीख पाए होंगे। और इसी लूप को यहां देखें ये जो क्लोज कर्व है यहां से शुरू हुआ है, जो ए बी, ये दिखेगा नहीं लाल शायद, A B C D E F A, इसे बोलते हैं आप Hysteresis लूप। ये कोई पत-, लीफ जैसा दिख रहा है शायद, है तो लूप ही, मजाक के तौर पर पत्ती नुमा दिख रहा है, तो इसे बोलते हैं Hysteresis लूप। और मैग्नेटाइजेशन ऑफ Ferromagnetism material को हम कर रहे हैं, this is known as hysteresis loop. और जो मैंने आपको बताया था Hysteresis के बारे में, वो वर्ड ही है जो ग्रीक वर्ड होता है। देखिए, the word hysteresis originates from a Greek word meaning delayed. तो क्या चीज डिलेड थी मैंने बताई कि जब इनिशियल बिल्डअप था तो किसी एच के लिए बी कोई वैल्यू मिल रही थी, लेकिन जब एच घटाना शुरू किया उसी वैल्यू के लिए बी उससे ज्यादा मिल गई। पीछे उतनी वैल्यू आने के लिए एच और ज्यादा कम होने को मांगता है, तो B is lagging behind H या B is delayed from H. ये बात आप समझ गए होंगे। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये जो हमारा इस तरह का स्ट्रक्चर बन रहा था, ये इसका ये जो एरिया होता है ये हमारे लिए क्या सिग्निफिकेंस रखता है, बताता क्या है। आपने अभी देखा था ना, ये, ये एच था यहां पर और ये बी था इस डायरेक्शन में, ये सब आप समझ रहे हैं। तो significance of the area of hysteresis loop, इस लूप का एरिया हमें क्या बताएगा? द प्रोडक्ट, ये देखिए बी एच का प्रोडक्ट होगा, यही एरिया होता है। बी एच को एच को लिखते हैं बी अपॉन म्यू, जो मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी होती है। ये देखिए, ये अगर बी नॉट है और एच की बात कर रहे हैं जो इसी की इंटेंसिटी है, तो हम एच को लिखते हैं बी नॉट अपॉन म्यू। अगर ये, ये देखिए इस तरह से, तो बी नॉट की वैल्यू एच न्यू हो जाएगी, एच की जगह बी अपॉन न्यू, बी का मतलब बी नॉट सही है, बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हैं। और ये हो गया आपको B square upon mu naught into mu R, तो ये वैल्यू हो गई। अच्छा, ये मटेरियल के लिए है अगर, तो हाँ ये मैग्नेटाइजिंग फील्ड है तो बी अपॉन यू लगा दिया। और has the dimension of energy per unit volume, इसका डायमेंशन क्या है? पर यूनिट वॉल्यूम, एनर्जी का डायमेंशन है। तो hence the area within the BH loop represent the energy dissipated per unit volume in the material. यानी इसके अंदर का जो एरिया है वो कितनी एनर्जी मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज करने पर मटेरियल एनर्जी लूज कर रहा है, डिसिपेट कर रहा है पर यूनिट वॉल्यूम, वो बता रहा है ये। तो ये इसका सिग्निफिकेंस आप समझ पाए ना कि एक लूप का एरिया आपने निकाला और इससे ये सीख पाए कि मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज करने पर पर यूनिट वॉल्यूम एक साइकिल में कितना एनर्जी लूज कर रहा है वो, वो मटेरियल।
When it carries through a cycle of magnetization, वही एक, एक साइकिल पूरा करने में। द सोर्स यहाँ क्या है, जो मैग्नेटाइजेशन करा रहा उसके लिए कोई बैटरी लगा रखे होगे, भाई मैग्नेटाइजेशन कराना है तो कोई एनर्जी तो चाहिए आपको, वो कहां से मिल रही है? कहीं आपने सोर्स ऑफ ईएमएफ मतलब बैटरी लगा दी आपने। दूसरा, जहां खर्चा कर रहा है सिंक, भाई वो एनर्जी कहां लूज कर रहा है, जो हीट डिसिपेटेड आप बोल रहे हैं, तो वो हीट लॉस के फॉर्म में जा रहा है, गर्म हो जा रहा है मटेरियल, वहां पर एनर्जी का लॉस कर दे रहा है। तो ये आपको significance of area of hysteresis loop. अब आपके मन में ये प्रश्न उठ सकता है कि अगर हमने एरिया पता ही कर लिया, हम ये जान गए कि मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज करने पर इतना एनर्जी ये बर्बाद कर देगा, डिसिपेट कर देगा, तो इसका इंपॉर्टेंस हमारे लिए क्या है प्रैक्टिकल? तो इंपॉर्टेंस इसलिए है कि study of hysteresis loop provides us information about retentivity, जो अभी डिस्कस किया है, coercivity and hysteresis loop of magnetic material, ये सारी जानकारी मिल जाती है। अब, अब अगर हमें किसी भी मटेरियल को लेना है, अगर उसको परमानेंट मैग्नेट बनाना है, इलेक्ट्रोमैग्नेट, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट में फटाक से हमारा जैसे ही हम करंट फ्लो करना बंद करें तुरंत Magnetism खत्म होना चाहिए, या हमको ट्रांसफार्मर के कोर में लगाना है तो ट्रांसफार्मर के कोर में लगाएंगे तो हम क्या चाहेंगे कि Hysteresis लूप का कर्व कम से कम रहे, वरना एनर्जी लॉस वहीं हीट में हो जाएगी, बिजली हमारे यहाँ कम आएगी, मतलब लेने देने पड़ जाएंगे। तो Hysteresis लूप का एरिया कम चाहिए होता है हमको ट्रांसफार्मर के कोर के लिए। और जब ये बिजली विभाग अपने टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस मांगता है, जो कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार रहते हैं बड़ी बड़ी कंपनी वाले, उनसे Hysteresis लूप की इंफॉर्मेशन भी मानता है कि भैया मुझे दे देना, हम लोग को देखेंगे कि तुमने जो माल बनाया है उसमें Hysteresis लूप का एरिया कितना आ रहा है। कम लूप का एरिया तो कम एनर्जी बर्बाद करेगा, बड़े लूप का एरिया तो ज्यादा एनर्जी बर्बाद करेगा, डिपेंडिंग ऑन मैनी फैक्टर्स, केवल यही एक फैक्टर नहीं होता डिसाइड करने के लिए। तो आप समझ पाएंगे ये इंपॉर्टेंस हो जाती है Hysteresis लूप की। अब यहां पर बात अगर हम लोग करें कि टाइप्स ऑफ Ferromagnetic material, तो Ferromagnetic material में जैसे कि आप लेते हैं सॉफ्ट Ferromagnetic material, तो इसमें क्या होता है, इसमें जैसे ही आप मैग्नेटाइजिंग फील्ड हटाते हैं, इसका मैग्नेटाइज, मैग्नेटाइ, जो मैग्नेटाइजेशन है तुरंत खत्म हो जाता है। तो जैसे ही ये देखिए सॉफ्ट आयरन का है, इसका कर्व देखिए पतला है, और जैसे ही आप बाहर का फील्ड घटावेंगे, ये देखिए बहुत छोटा है, एच यहां जीरो किया, वैसे ही इसमें retentivity is very very less. लेकिन आप दूसरी जगह अगर हार्ड Ferromagnetic Material लेंगे तो एच जीरो भी कर देने के बाद भी इतनी रिटेंटिविटी रह जाती है। आप समझ पा रहे हैं ना? तो सॉफ्ट आयरन वाले मटेरियल में एच जीरो करते ही वो अपना मैग्नेटिक प्रॉपर्टी छोड़ देता है, और हार्ड Ferromagnetic Material नहीं छोड़ता है, वो परमानेंट मैग्नेट बना रहता है। तो ये इससे जज कर लेते हैं एग्जाम्पल कैसे, सॉफ्ट आयरन जैसे।
इसमें एग्जांपल लो steel alnico, lode lodestone, Ticonal. तो ये आपके टाइप्स ऑफ Ferromagnetic Material आ जाते हैं। इससे अंदाजा लग गया कि सॉफ्ट कौन सा, हार्ड कौन सा है मामला। तो आगे की बात करते हैं बेटा हम लोग। अब एक न्यूमेरिकल है जो मैंने एनसीईआरटी में दिया था, तो मैंने सोचा जब इतनी मेहनत से ये वीडियो बनी रहा है पूरी इन डेप्थ में और प्योर टीचिंग के साथ, टॉप क्वालिटी कंटेंट के साथ, क्यों ना उस न्यूमेरिकल को मैं शामिल कर लूं। तो इस न्यूमेरिकल को देखिए फटाफट कर लेंगे, बहुत ही सरल है। तो लिखा है a domain in ferromagnetic iron is in the form of a cube. जो डोमेन Ferromagnetic में पढ़ा था वो किस शेप का है? सपोज करिए क्यूबिकल शेप का है डोमेन, ऑफ साइड लेंथ इसकी वन माइक्रोमीटर है, इसका साहब वन माइक्रोमीटर का इसका साइड सब होगा वन, मैं लिख नहीं रहा हूं। Estimate the number of iron atoms in the domain, इसके अंदर कितने नंबर है आयरन एटम डोमेन में ये पता करना है, ठीक है। And the maximum possible dipole moment, maximum possible dipole moment and magnetization of the material of the domain, ये भी पता करना है। ये जो वर्ड्स हैं इसका मीनिंग समझ में आना चाहिए। मैग्नेटिक मोमेंट होता है इस मटेरियल का m, और ये मैग्नेटाइजेशन की वैल्यू होती है m अपॉन वी। अगर ये फॉर्मूला ही या ये पिछले लेक्चर में समझाया, अगर यही नहीं पता है तो धाए धाए। <laughs> What is this? This is magnetization, magnetization. और ये क्या है? Total magnetic moment of the material, of the material, ऐसी की तैसी, बढ़िया मजा लीजिए। और ये क्या है? Total volume of material. तो आप ये समझ पाएंगे हमको इसमें निकालना क्या, एम निकालना है, एम बड़ा एम निकालना है, और साथ में इसके अंदर number of iron atoms in the domain, ये तीन चीजें पूछी गई हैं। बड़े प्यार से निकाल लेंगे। अब आप समझ गए होंगे ये निकले बिना एम नहीं निकलेगा, और एम निकालने के लिए इसके अंदर कितने डोमेन है उन सबके मैग्नेटिक मोमेंट को जोड़ना पड़ेगा। मैक्सिमम बात कर रहा है, सब अलाइंड है, तो पहले हमको निकालना पड़ेगा कितने इसके अंदर एटम्स हैं, और एक एटम का जो मैग्नेटिक मोमेंट है उससे मल्टीप्लाई करके टोटल निकाल लेंगे। चलिए शुरू करते हैं काम। कलर पकड़ लेते हैं, पता नहीं क्या। <laughs> शुरू करते हैं। वॉल्यूम इसका कितना है, तो V for volume, मैं ज्यादा लिख नहीं रहा हूं स्टेटमेंट, आप समझदार हैं। तो ये टेन की पावर माइनस सिक्स है देखिए मीटर, क्यूब का मतलब 10 की पावर माइनस सिक्स मीटर का बेटा आपने क्यूब कर दिया, तो ये वैल्यू हो गई 10 की पावर माइनस एटीन मीटर क्यूब। ये इसका वॉल्यूम आ गया। और ये देखिए जो डेंसिटी दे रखी है ये सेंटीमीटर क्यूब में है, तो वॉल्यूम का रिश्ता भी स्टैब्लिश करेंगे तो मैं इसको सेंटीमीटर में लिख लेता हूं, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर क्यूब। अब हम फॉर्मूला जानते हैं, density is equal to mass upon volume, ये हमें पता है। तो अगर हमको मास निकालना है तो हम m को d इंटू वी लिख देंगे, तभी तो मास निकलेगा, इस टोटल का मास कितना है। तो ये देखिए ये वाइट पे वाइट चलेगा नहीं, आप समझ पा रहे होंगे 7.9 डेंसिटी दे रखी है, तो मैं यहां पे लिखता हूं 7.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये इसकी डेंसिटी रही, और वॉल्यूम ऊपर से निकाला था 10 की पावर माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर क्यूब, इसको इधर रखो। अब ये मास कितना आ जाएगा बेटा, कैलकुलेट करेंगे तो 7.9 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम ग्राम, ये आपका मास आ गया। देखिए अब मास के बाद इन्होंने क्या बोला है, एक और इंफॉर्मेशन दी है। देखिए मॉलिक्यूलर मास, इसको अंडरलाइन करना चाह रहा हूं मैं। ये देखिए the mole molecular mass of the iron is 55 gram per mole, यानी एक मोल होने के लिए 55 ग्राम चाहिए, और एक मोल में अवोगाद्रो नंबर के बराबर नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, वहां से हम इसको कैच कर लेंगे। तो हम क्या लिख रहे हैं यहां पे समझिएगा, total number, number in this cube, कितने हमारे एटम्स हैं। देखिए एन लिखा, तो कितने एटम्स हैं आपको पता है कि एक मोल में, यहां पे आप समझ लीजिए जैसे निकाल रहे हैं, एक ग्राम में एक मोल और उसमें अवोगाद्रो नंबर के बराबर, तो अवोगाद्रो नंबर को 6.02 डैश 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 आप समझदार हैं। तो कितना ग्राम है, इतने ग्राम में कितना, तो ten seven point nine into ten की पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम में कितना, तो जितना ये निकला है उसको इससे में मल्टीप्लाई करके 55 से डिवाइड करना पड़ेगा। एक ग्राम में नहीं है, ये 55 ग्राम में था। इसको हटाएं कैसे, ये इसने बोला है 55 ग्राम में, तो इतने में कितना हो जाएगा 6.02 डैश डैश अपॉन 55 into this value 7.9 and so on. ये मैं यहां लिख के दिखा रहा हूं। तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, आपने लिखी 7.9 जैसे वहां समझाया था, इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और अवोगाद्रो नंबर 6.023 इंटू टेन की पावर 23 और 55 ग्राम में था, this is divided by 55। ये what is this, this is the number of Number of atoms in the cubical, ठीक दिख रहा है, क्यूबिकल डोमेन, जो इन्होंने बोला था। कोई समस्या नहीं हुई, इसको आपने कर लिया कैलकुलेट, आ गई वैल्यू 8.65 इंटू टेन की पावर 10 एटम्स। ये नंबर ऑफ एटम्स आप निकाल पाए। अब एक एटम का कितना डायपोल है उसको एन से मल्टीप्लाई कर दें, टोटल निकल आएगा। तो एक का भी दे रखे हैं ये लोग, देखिए डायपोल मोमेंट एक का दिया है, each iron atom has a dipole moment this one, इतने एटम है तो टोटल डायपोल मोमेंट कितना आ गया बच्चों, एम लिख दीजिए, वही जो एम मैक्स लिखते हैं, ये जो एम की बात कर रहे हैं तो टोटल, तो एम मैक्स कितना हो गया, एक का 9.27 इंटू टेन की power minus twenty four ampere metre square और number of atoms 8.65 into ten की पावर 10 एटम्स। अब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 8 इंटू टेन की power minus thirteen ampere metre square. ये एम मैक्स आ गया है। तो हम लोगों ने ये एक आंसर निकाल दिया अब तक, एन पूछ रहा था और एम मैक्स एक आंसर ये निकाल दिया है। अब मैग्नेटाइजेशन पूछा है तो मैग्नेटाइजेशन क्या होता है, अभी आपको ये मैक्सिमम लिखा है, ये समझ तो पाओगे, ये मैक्स, ठीक। अरे इतना जब मेहनत चलती तो अच्छे से होना चाहिए काम। ये मैक्सिमम है, ठीक। अब एम की बात कर रहे हैं, एम मैक्स जो मैंने समझाया था, तो एम मैक्स का मतलब क्या होता है, M max upon total volume, this is volume. तो वैल्यू रख दीजिए, ये ऊपर आ गई 8.0 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन और इसको डिवाइड किया है 10 की पावर माइनस एटीन मीटर क्यूब से, ये वैल्यू आ गई 8 इंटू टेन की पावर 5 एम्पियर मीटर। तो दिस इज योर आंसर. तो ये देखिए एक अच्छा सवाल था और कईयों को अजीब लगता होगा, लेकिन बहुत सरल है ये, बस फंडा क्लियर होना चाहिए आपका। तो मैं हटता हूं, इसको आप नोट कर सकते हैं क्योंकि ये एनसीईआरटी का सवाल था एग्जाम्पल के तौर पे, तो कभी टपक पड़े आपके पेपर टफ सा बन रहा हो आ जाए तो बच्चे बोले आउट ऑफ कोर्स हो गया या झेलते नहीं बनना, वो ठीक नहीं है। तो इसको आप नोट करिए, मैं हट गया हूं, इसको फिर ऊपर कर दूंगा जिससे पूरी बात आपके सामने आ जाए। मेरे ख्याल से आप ये नोट कर चुके होंगे। इसको थोड़ा सा और ऊपर ले लेता हूं, ये देखिए यहां तक पूरी बात आपके सामने कंप्लीट हो गई। तो मुझे उम्मीद है कि ये इसके साथ ही पूरा कंप्लीट एक ही लेक्चर में हम लोगों ने जबरदस्त काम किया है।
Dia, Para, फेरो क्या होता है, एग्जांपल्स क्या है, इनके पीछे का राज या कॉन्सेप्ट क्या है, तीनों का अलग-अलग थ्योरीज, इनकी प्रॉपर्टीज क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंसी क्या है, Curie's law, modified, modified Curie's law, और उसके बाद Hysteresis क्या होता है और उसका इंपॉर्टेंस क्या है, सब कुछ सीख लिया है फर्स्ट क्लास। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो जबरदस्त और आपको पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। ऐसे ही टॉप क्वालिटी कंटेंट के लिए Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बेटा अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो Arvind Academy का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। Thank you very much, wish you all the best.